Hello everyone, welcome back to IAS PCS zone. दोस्तों, आज जो है हम लोग लूसेंट समान ज्ञान बुक से मध्यकालीन भारत को कवर करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने प्राचीन भारत के इतिहास को कवर कर लिया है। यदि आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को भी देख लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करेंगे। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों से भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इसका फ़ायदा हो सके। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। मध्यकालीन भारत का इतिहास। भारत पर अरबों का सबसे पहले आक्रमण होता है। मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में अरबों ने भारत पर पहला सफल आक्रमण किया। अरबों के सिंध पर अरबों ने सिंध पर 712 ईस्वी में विजय पाई थी। अरब आक्रमण के समय सिंध पर दाहिर का शासन था, यानी अरब लोग जब शासन जब आक्रमण किए थे तो उस समय सिंध पर दाहिर का शासन था। भारत पर अरब वासियों के आक्रमण का मुख्य उद्देश्य धन दौलत लूटना तथा इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना था। उसके बाद मोहम्मद बिन कासिम के बाद मोहम्मद गजनी आता है। तो 932 ईस्वी में अलपतगीन नामक एक तुर्क सरदार गजनी साम्राज्य की स्थापना की, जिसकी राजधानी गजनी थी। अलपतगीन की मृत्यु के पश्चात कुछ समय तक गजनी में प्रीतिगीन ने शासन किया। इसी के शासनकाल यानी 972 से 977 ईस्वी में सर्वप्रथम भारत पर आक्रमण किया गया। प्रथम तुर्क आक्रमण के समय पंजाब में शाही वंश का शासन जयपाल शासन कर रहा था। यानी जब प्रथम तुर्क आक्रमण के आक्रमण हुआ था तो उस समय पंजाब में शाही वंश का शासन था और जयपाल शासन कर रहा था। अलपतगीन का गुलाम तथा दामाद सुबुक्तगीन 977 ईस्वी में गजनी की गद्दी पर बैठा। मोहम्मद गजनी सुबुक्तगीन का ही पुत्र था, जिसका जन्म 1 नवंबर 971 ईस्वी में हुआ था। अपने पिता के काल में महमूद अपने गजनी जो था वह खुरासान का शासक था। महमूद गजनी 27 वर्ष की अवस्था में नौ सौ अंठानवे ईस्वी में गद्दी पर बैठा। बगदाद का खलीफा अल आदिल बिल्लाह ने महमूद गजनी के पद को मान्यता प्रदान करते हुए उसे यमीन उद्दौला तथा यमीन उल मिल्लाह की उपाधि दी थी। ठीक है, यह प्रश्न पूछा जाता है कि मोहम्मद बिन ये मोहम्मद गजनी को जो है यामीन उद्दौला या यमीन उल मिल्लाह की उपाधि किसने दिया था, तो वह दिया था बगदाद का खलीफा अल आदिल बिल्लाह ने। ठीक है, महमूद गजनी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया। महमूद के भारतीय आक्रमण का वास्तविक उद्देश्य जो था वह धन की प्राप्ति था। महमूद गजनी एक मूर्ति भंजक आक्रमणकारी था। महमूद गजनी ने भारत पर प्रथम आक्रमण एक हज़ार ईस्वी में किया किया तथा पेशावर के कुछ भागों पर अधिकार करके वह अपने देश लौट गया।
महमूद गजनी ने 1001 ईस्वी में शाही राजा जयपाल के विरुद्ध आक्रमण किया था। इस इसमें जयपाल की पराजय हुई थी। महमूद गजनी का 1008 ईस्वी में नागरकोट के विरुद्ध हमले को मूर्तिवाद के विरुद्ध पहली महत्वपूर्ण जीत बताई जाती है। महमूद गजनी ने थानेसर के चक्र स्वामिनी की कांस्य निर्मित आदमकद प्रतिमा को गजनी भेजकर रंगभूमि में रखवाया था। महमूद गजनी का सबसे चर्चित आक्रमण 1025 ईस्वी में सोमनाथ मंदिर सौराष्ट्र पर हुआ। इस मंदिर की लूट में उसे करीब 20 लाख दिनार की संपत्ति हाथ लगी। सोमनाथ की रक्षा में सहायता करने के कारण अहिलवाड़ा के शासक पर महमूद ने आक्रमण किया। सोमनाथ मंदिर लूट कर ले जाने के क्रम में महमूद पर जाटों ने आक्रमण किया था और कुछ संपत्ति लूट ली थी। अब हम बात करते हैं सोमनाथ मंदिर का। तो सोमनाथ भारत के बारह आदि ज्योतिर्लिंगों में प्रथम है। यह गुजरात के अरब सागर के तट पर है। तेरह नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा इसका पुनर्निर्माण शुरू करवाया गया। ग्यारह मई उन्नीस सौ इक्यावन के दिन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के द्वारा मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा की गई। महमूद गजनी का अंतिम भारतीय आक्रमण जो है वह एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी में जाटों के विरुद्ध था। महमूद गजनी की मृत्यु एक हज़ार तीस ईस्वी में हो गई थी। सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक महमूद गजनी था। ठीक है, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक कौन था? महमूद गजनी था। महमूद के सेना में सेबंद राय एवं तिलक जैसे हिंदू उच्च पदों पर आसीन थे। अलबरूनी, फिरदौसी, उतबी तथा फर्रुखी महमूद गजनी के दरबार में रहते थे। अब बात करते हैं हम लोग मोहम्मद गौरी का। तो गौर महमूद गजनी के अधीन एक छोटा सा राज्य था। ग्यारह सौ तिहत्तर ईस्वी में शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी गौर का शासक बना। इसने भारत पर पहला आक्रमण ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में मुल्तान के विरुद्ध किया था। ठीक है, मोहम्मद गौरी जो है प्रथम आक्रमण भारत में पहला आक्रमण ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में मुल्तान के विरुद्ध किया था। मोहम्मद गौरी का दूसरा आक्रमण ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में पाटन यानी गुजरात पर हुआ था। यहाँ के शासक भीम द्वितीय ने गौरी को बुरी तरह परास्त किया था। मोहम्मद गौरी द्वारा लड़ा गया प्रमुख युद्ध जो कि परीक्षा में बार बार पूछा जाता है, तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था गौरी एवं पृथ्वीराज चौहान के बीच में। इसमें इसमें जो है पृथ्वीराज चौहान का विजय हुआ था। दूसरा युद्ध तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में होता है गौरी व पृथ्वीराज चौहान के बीच में, और गौरी इसमें विजय प्राप्त करता है। तीसरा युद्ध चंदावर का युद्ध होता है जो कि ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में होता है गौरी एवं जयचंद के बीच में, और गौरी इसमें विजय प्राप्त करता है। तराइन के प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज चौहान का सेनापति स्कंद था। मोहम्मद गौरी भारत के विजित प्रदेशों पर शासन का भार अपने गुलाम सेनापतियों को सौंपते हुए गजनी लौट गया। मोहम्मद गौरी की हत्या 15 मार्च 1206 ईस्वी को कर दी गई।
सल्तनत काल, अब हम बात करेंगे सल्तनत काल की। तो गुलाम वंश, गुलाम वंश की स्थापना जो है 1206 ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। वह गौरी का गुलाम था। मोहम्मद गौरी जो था उसका गुलाम कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक था। यही ने यही जो है गुलाम वंश की स्थापना 1206 ईस्वी में किया था। गुलामों को फारसी में बंदगा कहा जाता था, कहा जाता है तथा इन्हें सैनिक सेवा के लिए खरीदा जाता था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपना राज्याभिषेक 24 जून 1206 ईस्वी को किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी राजधानी लाहौर में बनाई थी। कुतुब मीनार की नींव कुतुबुद्दीन ऐबक ने डाली थी। दिल्ली की दिल्ली का कुबत उल इस्लाम मस्जिद एवं दिल्ली का कुबत उल इस्लाम मस्जिद एवं अजमेर का ढाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद, ठीक है, यह जो ढाई दिन का झोपड़ा है यह एक मस्जिद है, इसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श यानी लाखों को दान, लाखों का दान देने वाला भी कहा जाता था। ठीक है, अब थोड़ा सा मंगोल के बारे में जान लेते हैं। मंगोल जो था वह मंगोल चीन के उत्तर में गोबी के रेगिस्तान के निवासी थे। वह एक घूमने फिरने वाली अर्धसभ्य, ठीक है, अर्धसभ्य जाति थी तथा उनका मुख्य पेशा घोड़ों और अन्य पशुओं का पालन करना था। वे बहुत गंदे रहते थे तथा सभी प्रकार का मांस खाते थे। उनमें स्त्री विषयक नैतिकता का सर्वथा अभाव था, यद्यपि माँ का सम्मान करते थे। वे विभिन्न कबीलों में बटे थे। उन्हीं कबीलों में से एक में ग्यारह सौ तिरसठ ईस्वी में तेमुचिन उर्फ चंगेज खां का जन्म हुआ था, जिसे महान चेंगिज द ग्रेट और श्रापित जो है दोनों पुकारा गया। इन इसका पिता येसुगाई बहादुर था। ठीक है, चंगेज खां का पिता का नाम येसुगाई बहादुर था, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुतुबुद्दीन के कुतुबुद्दीन के समय में कुतुब मीनार की केवल पहली मंजिल बनी थी। ठीक है, कुतुब कुतुब मीनार जो है उसका नींव जो है कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही रखा था और उसके समय में मात्र एक मंजिल बना था। इल्तुतमिश ने इसे 225 फीट ऊंची यानी चार मंजिल का बनवा दिया। फिरोज फिरोज शाह तुगलक के समय बिजली गिर जाने के कारण इसकी चौथी मंजिल नष्ट हो गई, जिसके कारण फिरोज ने इसमें दो छोटी मंजिलें बनवा दी, जिसमें जिससे इसमें पाँच मंजिल हो गई और ऊंचाई जो है नौ फीट बढ़कर दो सौ चौंतीस फीट हो गई। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। प्राचीन प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त करने वाला ऐबक का सहायता सहायक सेनापति बख्तियार खिलजी था। यानी कि नालंदा विश्वविद्यालय जो नालंदा में स्थित था उसको ध्वस्त किया था बख्तियार खिलजी, और बख्तियार खिलजी जो था वह कुतुबुद्दीन ऐबक का ही सेनानायक था। ऐबक की मृत्यु 1210 ईस्वी में चौगान खेलते समय घोड़ों से घोड़े से गिरकर हो गई। इसे लाहौर में दफनाया गया।
ऐबक का उत्तराधिकारी जो है, कुतुबुद्दीन ऐबक का उत्तराधिकारी आराम शाह हुआ, जिसने आठ महीनों तक शासन किया। आराम शाह की हत्या करके इल्तुतमिश जो है बारह सौ ग्यारह ईस्वी में दिल्ली की गद्दी पर बैठ गया। इल्तुतमिश तुर्किस्तान का इलवरी तुर्क था, जो ऐबक का गुलाम एवं दामाद था। ऐबक की मृत्यु के समय वह बदायूं का गवर्नर था। ठीक है, इल्तुतमिश जो था वह कुतुबुद्दीन ऐबक के समय में वह बदायूं का गवर्नर था। फिर अब हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, इल्तुतमिश लाहौर से राजधानी को स्थानांतरित करके दिल्ली लाया। इसने हौज ए सुल्तानी का निर्माण दिल्ली ए कुन्हा के निकट करवाया था। इल्तुतमिश पहला शासक था जिसने बारह सौ उनतीस ईस्वी में बगदाद के खलीफा से सुल्तान पद की वैधानिक स्वीकृति प्राप्त की थी। इल्तुतमिश की मृत्यु जो है अप्रैल बारह सौ छत्तीस ईस्वी में हो गई। चंगेज़ खां से बचने के लिए ख्वारिज्म के सम्राट जलालुद्दीन को इल्तुतमिश ने अपने यहाँ शरण नहीं दी थी। इल्तुतमिश के बाद उसका पुत्र रुकनुद्दीन फिरोज गद्दी पर बैठा। वह एक आयोग शासक था। इसके इसके अल्पकालीन शासन अल्पत अल्पकालीन शासन पर इसकी माँ शाह तुर्कान छाई रही। शाह तुर्कान के अवांछित प्रभाव से परेशान होकर तुर्की अमीरों ने रुकनुद्दीन को हटाकर रजिया को सिंहासन पर आसीन किया। इस प्रकार रजिया बेगम प्रथम मुस्लिम महिला थी जिसने शासन की बागडोर संभाल ली। इल्तुतमिश के कुछ महत्वपूर्ण कार्य है, इसको हम लोग देख लेते हैं। कुतुब मीनार के निर्माण को पूर्ण करवाया था इल्तुतमिश ने ही। सबसे पहले शुद्ध अरबी सिक्के जारी किए, चांदी का टका एवं तांबे का जीतल, इसे भी याद रखिएगा। फिर इक्ता प्रणाली की शुरुआत जो है इल्तुतमिश ने ही करवाया था। फिर चालीस गुलाम सरदारों का संगठन बनवाया जो तुर्कान ए चहलगानी के नाम से जाना जाता है। फिर यही जो तुर्कान ए चहलगानी है इसका जो है विघटन करता है बलबन, ये भी याद रखिएगा। सर्वप्रथम दिल्ली के अमीरों का दमन भी जो है इल्तुतमिश ने ही किया था। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो रजिया जो है, रजिया बेगम प्रथम मुस्लिम मुस्लिम महिला थी जिसने शासन की बागडोर संभाली थी। रजिया ने पर्दा प्रथा का त्याग कर त्याग कर वह पुरुषों की तरह चोगा यानी काबा एवं कुला टोपी पहनकर राज दरबार में खुले मुंह से जाने लगी। रजिया ने मलिक जमालुद्दीन याकूत को अमीर ए आखुर यानी घोड़े का सरदार नियुक्त किया। गैर तुर्कों को सामंत बनाने के रजिया के प्रयासों से तुर्की अमीर विरुद्ध हो गए और उसे बंदी बनाकर दिल्ली की गद्दी पर मुइजुद्दीन बहराम शाह को बैठा दिया। रजिया की शादी अल्तुनिया के साथ हुई।
इससे शादी करने के बाद रजिया ने पुनः गद्दी प्राप्त करने का प्रयास किया, लेकिन वह असफल रही। रजिया की हत्या 13 अक्टूबर 1240 ईस्वी को डाकुओं के द्वारा कैथल यानी कि हरियाणा के पास कर दी गई। बहराम शाह को बंदी बनाकर उसकी हत्या मई 1242 ईस्वी में कर दी गई। उसके बाद दिल्ली का सुल्तान अलाउद्दीन मसूद शाह बना। बलबन ने षड्यंत्र के द्वारा 1246 ईस्वी में अलाउद्दीन मसूद शाह को सुल्तान के पद से हटाकर नसीरुद्दीन महमूद को सुल्तान बना दिया। नसीरुद्दीन महमूद ऐसा सुल्तान था जो टोपी सीकर सिलकर जो है अपना जीवन निर्वाह करता था। बलबन ने अपनी पुत्री का विवाह जो है नसीरुद्दीन महमूद के साथ कर दिया। बलबन का वास्तविक नाम बहाउद्दीन था। वह इल्तुतमिश का गुलाम था। तुर्कान ए चिहलगानी का विनाश बलबन ने ही किया था। बलबन बारह सौ छियासठ ईस्वी में गयासुद्दीन बलबन के नाम से दिल्ली की गद्दी पर बैठा। यह यह मंगोले मंगोलों के आक्रमण से दिल्ली की रक्षा करने में सफल रहा। सीरी नामक नया नगर बलबन ने बनवाया था। राज दरबार में सिजदा एवं पैबोस प्रथा की शुरुआत बलबन ने की थी। बलबन ने फारसी रीति रिवाज पर आधारित नवरोज यानी फारसी साल का पहला दिन उत्सव को प्रारंभ करवाया। ठीक है, यानी नवरोज को, को किसने शुरुआत करवाया? तो वह बलबन ने ही करवाया था। आगे बढ़ते हैं। अपने विरोधियों के प्रति बलबन ने कठोर यानी लौह एवं रक्त की नीति का भी पालन किया। तो लौह एवं रक्त की नीति का पालन किसने किया? तो वह बलबन ने किया था। नसीरुद्दीन महमूद ने बलबन का बलबन को उलूग खां की उपाधि प्रदान की थी। ठीक है, नसीरुद्दीन महमूद जो था वह बलबन को उलूग खां की उपाधि प्रदान की थी। बलबन आखेट अभियान के बहाने अपनी सेना को लंबी दूरी तक कवायद कराकर दुरुस्त रखता था। बलबन के दरबार में फारसी के प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो एवं अमीर हसन रहते थे। गुलाम वंश का अंतिम शासक शमसुद्दीन कैमुर्स था। अब हम बात करेंगे खिलजी वंश का। तो 1290 से बारह सौ तेरह सौ बीस ईस्वी तक खिलजी वंश का शासन रहता है। तो गुलाम वंश के शासन को समाप्त कर 13 जून 1290 ईस्वी को जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने खिलजी वंश की स्थापना की। इसने कलोखरी किलोखरी को जो है अपनी राजधानी बनाया। जलालुद्दीन की हत्या बारह सौ छियानवे ईस्वी में उसके भतीजा व दामाद अलाउद्दीन खिलजी ने काड़ा मन काड़ा मानिकपुर यानी प्रयाग में कर दी थी। ठीक है, 12 अक्टूबर बारह सौ छियानवे में अलाउद्दीन दिल्ली का सुल्तान बना। फिर देखिएगा, अलाउद्दीन के बचपन का नाम अली तथा गुरसप्पा था। ठीक है, अलाउद्दीन के बचपन का नाम क्या था? अली तथा गुरशासप था। क्या था? गुरशासप। ओके, अलाउद्दीन खिलजी ने सेना को नगद वेतन एवं अस्थायी सेना की नींव रखी। दिल्ली के शासकों में अलाउद्दीन खिलजी के पास सबसे विशाल स्थायी सेना था। घोड़ा दागने एवं सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा की शुरुआत जो है अलाउद्दीन खिलजी ने ही किया था।
अलाउद्दीन ने भू राजस्व की दर को बढ़ाकर उपज का एक बटे दो भाग कर दिया था। इसने खम्स यानी लूट का लूट का धन में सुल्तान का हिस्सा एक बटे चार भाग के स्थान पर तीन बटे चार भाग कर दिया था। इसने व्यापारियों में बेईमानी रोकने के लिए कम तोलने वाले व्यक्ति के शरीर से मांस काट लेने का आदेश दिया था। इसने अपने शासनकाल में मूल्य नियंत्रण प्रणाली को दृढ़ता से लागू किया था। दक्षिण भारत की विजय के लिए अलाउद्दीन ने मलुक मलिक काफूर को भेजा था। जयमत खाना मस्जिद, अला अलाई दरवाज़ा, सिरी का किला व हजारा खंभा महल जो है, हजार खंभा महल का निर्माण अलाउद्दीन ने ही करवाया था। अलाई दरवाज़ा को इस्लामी वास्तु वास्तुकला का रत्न भी कहा जाता है। दैवी अधिकार के सिद्धांत को अलाउद्दीन ने चलाया था। सिकंदर ए सानी की उपाधि से स्वयं को अलाउद्दीन खिलजी ने विभूषित किया था। अलाउद्दीन ने मलिक याकूब को दीवान ए रियासत नियुक्त किया था। ठीक है, अलाउद्दीन ने मलिक याकूब को जो है दीवान ए रियासत नियुक्त किया था। अलाउद्दीन द्वारा नियुक्त परवाना नवीस नामक अधिकारी वस्तुओं की परमिट जारी करता था। अलाउद्दीन द्वारा अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा नियुक्त परवाना नवीस नामक अधिकारी जो होता था वह वस्तुओं की परमिट जारी करता था। शहना ए मंडी, शहना ए मंडी यह खाद्यान्नों को बिक्री हेतु लाया जाता था यहाँ पे। और सराय सराय ए अदल, सराय ए अदल यहाँ वस्त्र, शक्कर, जड़ी बूटी, मेवा, दीपक का तेल दीपक का तेल एवं अन्य निर्मित वस्तुएं बिकने के लिए लाई जाती थी। आगे यहाँ पे देख लीजिएगा, अमीर खुसरो का मूल नाम जो है मोहम्मद हसन था। ठीक है, अमीर खुसरो का मूल नाम मोहम्मद हसन था। उसका जन्म पटियाली यानी पश्चिम उत्तर प्रदेश के बदायूं के पास में बारह सौ बावन ईस्वी में हुआ था। खुसरो प्रसिद्ध सूफी संत शेख निजामुद्दीन औलिया के शिष्य था शिष्य था। वह बलबन से लेकर मोहम्मद तुगलक तक की दिल्ली के दरबार में रहा था। इन्हें तूतिए हिंद यानी भारत का तोता के नाम से भी जाना जाता है। सितार एवं तबले के आविष्कार का श्रेय अमीर खुसरो को ही दिया जाता है। इन्होंने ही भारतीय संगीत में कव्वाली गायन को प्रचलित किया। साथ ही इन्हें कई प्रकार के आधुनिक रागों जैसे कि तिलक, साजगिरी, सरपादा आदि को प्रचलित करने का श्रेय प्राप्त है। इन्हें हिंदी खड़ी बोली का जनक भी कहा जाता है। बाजार नियंत्रण नियंत्रण करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी द्वारा बनाए जाने वाले नवीन पद जो है ये देख लीजिएगा। दीवान ए रियासत, यह व्यापारियों पर नियंत्रण रखता था। यह बाजार नियंत्रण की पूरी व्यवस्था का संचालन भी करता था। शहना ए मंडी, प्रत्येक बाजार में बाजार का अधीक्षक होता था। बरीद, बाजार के अंदर घूमकर बाजार का निरीक्षण करता था। मनहियान व गुप्तचर, मनहियान व गुप्तचर गुप्त सूचना जो है प्राप्त करता था।
अलाउद्दीन खिलजी की आर्थिक नीति की व्यापक जानकारी जियाउद्दीन बर्नी की कृति तारीख फिरोज शाही से मिलती है। ज़ाइनुल फतुह अमीर खुसरो अमीर खुसरो फिर रिहला इबन बतूता एवं फुतुहस लातीन ईसामी की कृति है। मूल नियंत्रण को सफल बनाने में मुहतसिब यानी सेंसर एवं नाजिर नापतोल अधिकारी की महत्वपूर्ण भूमिका थी। राजस्व सुधारों के अंतर्गत अलाउद्दीन ने सर्वप्रथम मिल्क इनाम एवं वक्फ के अंतर्गत दी गई भूमि को वापस लेकर उसे खालसा भूमि में बदल दिया था। अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा लगाए जाने वाले नवीन कर, चराई कर जो कि दुधारू पशुओं पर लगाया जाता था, गढ़ी कर जो कि घरों एवं झोपड़ियों पर लगाया जाता था। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में बारह सौ संतानवे से तेरह सौ छः ईस्वी तक मंगोले मंगोलों के छह आक्रमण हुए थे। प्रथम आक्रमण बारह सौ संतानवे ईस्वी में कादिर खां के, ठीक है, कादर खां के नेतृत्व में, दूसरा आक्रमण बारह सौ अंठानवे ईस्वी में सल्दी के नेतृत्व में, तीसरा आक्रमण बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में कुतलुक ख्वाजा के नेतृत्व में, चौथा आक्रमण तेरह सौ तीन ईस्वी में तार्की के नेतृत्व में, पांचवा आक्रमण आक्रमण जो है तेरह सौ पाँच ईस्वी में अली बेग और तारताक के नेतृत्व में एवं छठा आक्रमण तेरह सौ छः ईस्वी में कबक एवं इकबाल मंद के नेतृत्व में हुआ था। अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु 5 जनवरी 1316 ईस्वी को हो गई। कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी 1316 ईस्वी को दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। इसे नग्न स्त्री पुरुष की संगत पसंद थी। मुबारक खिलजी कभी कभी राजदरबार में स्त्रियों का वस्त्र पहनकर आ जाता था। बर्नी के अनुसार मुबारक कभी कभी नग्न होकर दरबारियों के बीच दौरा करता था। मुबारक खां ने खलीफा की उपाधि धारण की थी। मुबारक के वजीर खुसरो खां ने पंद्रह अप्रैल अप्रैल तेरह सौ बीस ईस्वी को इसकी हत्या कर दी और स्वयं दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। खुसरो खां ने पैगंबर के सेनापति की उपाधि धारण की थी। तुगलक वंश तेरह सौ बीस से तेरह सौ अंठानवे ईस्वी। पाँच सितंबर तेरह सौ बीस ईस्वी को खुसरो खां को पराजित करके गाजी गाजी मलिक या तुगलक गाजी गयासुद्दीन तुगलक के नाम से आठ सितंबर तेरह सौ बीस को दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। गयासुद्दीन ने अलाउद्दीन के समय में लिए गए अमीरों की भूमि को पुनः लौटा दिया। इसने सिंचाई के लिए कुएं एवं नहरों का निर्माण करवाया। संभवतः नहरों का निर्माण करने वाला गयासुद्दीन प्रथम शासक था। गयासुद्दीन तुगलक ने दिल्ली के समीप स्थित पहाड़ियों पर तुगलकाबाद नाम का एक नया नगर स्थापित किया। रोमन शैली में निर्मित इस नगर में एक दुर्ग का निर्माण भी हुआ। इस दुर्ग को छप्पन कोट के नाम से भी जाना जाता है। गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु जो है तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में बंगाल के अभियान से लौटते समय जूना खां द्वारा निर्मित लकड़ी के महल में दबकर हो गई। गयासुद्दीन के बाद उलुग खां या जूना खां मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में दिल्ली के सिंहासन पर बैठा।
अब देख लेते हैं मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा क्रियान्वित क्रमशः चार योजनाएं। दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि तेरह सौ छब्बीस सत्ताईस, तेरह सौ छब्बीस सत्ताईस के बीच में, राजधानी परिवर्तन किया गया तेरह सौ छब्बीस से सत्ताईस के बीच में, सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया गया तेरह सौ उनतीस से तीस के बीच में, और खुरासान एवं कराचील का अभियान किया गया। ये चार जो है यह गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो देखते हैं कि गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में बंगाल के अभियान से लौट लौटने के समय जूना खां द्वारा निर्मित लकड़ी के महल में दबकर हो गई थी। गयासुद्दीन के बाद उलुग खां या जूना खां मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से तेरह सौ पच्चीस में दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। मध्यकालीन सभी सुल्तानों में मोहम्मद तुगलक सर्वाधिक शिक्षित, विद्वान एवं योग्य व्यक्ति था। मोहम्मद बिन तुगलक को अपनी सनक भरी योजनाओं, क्रूर कृत्यों एवं दूसरे के सुख दुख के प्रति उपेक्षा भाव रखने के कारण स्वप्नशील, पागल एवं रक्त पिपासु कहा गया है। ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ देख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में यहाँ जो दिया गया है मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में दिया गया है। ठीक है, ये जो चार चीज़ यहाँ पे किया गया था, दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि, राजधानी परिवर्तन, सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन, खुरासान एवं कराचील का अभियान, ये चारों जो है ये मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा किया गया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिएगा, मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि के विकास के लिए अमीर ए कोही नामक एक नवीन विभाग की स्थापना की। ठीक है, कृषि के विकास के लिए अमीर ए कोही नामक एक नवीन विभाग की स्थापना की। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी में स्थानांतरित की और इसका नाम दौलताबाद रखा। मोहम्मद बिन तुगलक अपने प्रत्येक मलिक के सम्मान में दो पोशाक दिया करता था, एक जाड़े में और दूसरा गर्मी में। कहा जाता है कि डाक प्रबंधों के द्वारा मोहम्मद बिन तुगलक के लिए ताज़े फल यानी खुरासान से एवं पीने के लिए गंगा जल मंगवाया जाता था। सांकेतिक मुद्रा के मुद्रा के अंतर्गत मोहम्मद बिन तुगलक ने कांसा यानी फरिश्ता के अनुसार, तांबा वर्णी के अनुसार धातुओं के सिक्के चलवाए, जिनका मूल्य चांदी के रुपये टंका के बराबर होता था। एडवर्ड थॉमस ने मोहम्मद बिन तुगलक को प्रिंस ऑफ मनियर्स की संज्ञा दी है। ठीक है, एडवर्ड थॉमस ने। सांकेतिक मुद्रा का प्रयोग चीन के कुबलई खां एवं ईरान के गजन खां नामक एक मंगोल शासक ने भी किया था। अफ्रीकी यानी मोरक्को यात्री इबन बतूता लगभग तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में भारत आया। सुल्तान ने इसे दिल्ली का काजी नियुक्त किया। तेरह सौ बयालीस ईस्वी में सुल्तान ने इसे अपने राजदूत के रूप में चीन भेजा था। किसको? इबन बतूता को। आगे बढ़ते हैं हम लोग। इबन बतूता की पुस्तक रेहला में मोहम्मद बिन तुगलक के समय की घटनाओं का वर्णन है। इसने अपनी पुस्तक में विदेशी व्यापारियों के आवागमन, डाक चौकियों की स्थापना यानी डाक व्यवस्था एवं गुप्तचर व्यवस्था के बारे में लिखा है। इसने नगाड़ों की भा, भारी ध्वनि के बीच एक स्त्री को सती होने के दृश्य का वर्णन किया है।
इसके कथानुसार सती होने के लिए सुल्तान ने मोहम्मद सुल्तान से अनुमति लेनी पड़ती थी, यानी सती होने के लिए जो है सुल्तान से अनुमति लेनी पड़ती थी। मोहम्मद तुगलक के समय जिया नक्शी पहला व्यक्ति था जिसने संस्कृत कथाओं की एक श्रृंखला का फारसी में अनुवाद किया था। इस पुस्तक का नाम तूतीनामा था, जिसमें एक तोता एक ऐसी विरहिणी नायिका को कहानी सुनाता है जिसका पति यात्रा पर गया है। मोहम्मद तुगलक ने जिन प्रभु सूरी नामक जैन साधु को अपने दरबार में बुलाकर सम्मान प्रदान किया था। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक ने जिन प्रभु सूरी जिन प्रभु सूरी नामक जैन साधु को अपने दरबार में बुलाकर सम्मान प्रदान किया था। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु 20 मार्च उन्नीस सौ तेरह सौ इक्यावन को सिंध जाते समय थट्टा के निकट गोडाल में हो गई थी। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु जो है 20 मार्च तेरह सौ इक्यावन ईस्वी को सिंध जाते समय थट्टा के निकट गोडाल में हो गई थी। मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में दक्षिण में हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने 1336 में स्वतंत्र राज्य विजयनगर की स्थापना की थी। महाराष्ट्र में अलाउद्दीन बहमन शाह ने तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में स्वतंत्र बहमनी राज्य की स्थापना की थी। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु पर इतिहासकार इतिहासकार बदायूनी लिखता है, अंततः लोगों को उससे मुक्ति मिली और उससे लोगों को। ठीक है, बदायूनी लिखता है कि अंततः लोगों के उस लोगों को उससे मुक्ति मिली और उसे लोगों से। मोहम्मद बिन तुगलक शेख अलाउद्दीन अलाउद्दीन का शिष्य था। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक जो था वह शेख अलाउद्दीन का शिष्य था। वह सल्तनत का पहला शासक था जो अजमेर में शेख मोइजुद्दीन चिश्ती की दरगाह और बहराइच में सालार मसूद गाजी के मकबरे में गया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने बदायूं में मीरन मुलहिम, दिल्ली में शेख निजामुद्दीन औलिया, मुल्तान में शेख रुकनुद्दीन, अजुधन में शेख मुल्तान आदि संतों की कब्र पर मकबरे बनवाए थे। फिरोज तुगलक का राज्याभिषेक थट्टा के नज़दीक 20 मार्च तेरह सौ इक्यावन को हुआ। पुनः फिरोज का राज्याभिषेक दिल्ली में अगस्त तेरह सौ इक्यावन को हुआ। खलीफा द्वारा इसे कासिम कासिम अमीर उल मोमिनीन की उपाधि दी गई। यानी कासिम अमीर उल मोम की मोमिनीन की उपाधि किसे दी गई थी? तो वह दिया गया था फिरोज शाह तुगलक को। यहाँ पे याद रखिएगा कि फिरोज शाह तुगलक जो है यह दो बार जो है अपना राज्याभिषेक करवाता है। ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। एक बार एक बार जो है थट्टा के नदी के बीस मार्च तेरह सौ इक्यावन को और फिर जो है दिल्ली में अगस्त अगस्त तेरह सौ इक्यावन को, यानी दो बार ये जो है अपना राज्याभिषेक करवाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्व व्यवस्था के अंतर्गत फिरोज फिरोज ने अपने शासनकाल में चौबीस कष्ट का कष्टदायक करों को समाप्त कर केवल चार कर खराज यानी लगान, खुम्स यानी युद्ध में लूटा गया माल, जजिया एवं जकात को वसूल करने का आदेश दिया था।
फिरोज तुगलक ब्राह्मणों पर जजिया लागू करने वाला पहला मुसलमान शासक था। फिरोज तुगलक ने एक नया कर सिंचाई कर भी लगाया जो उपज का एक बटे दस भाग था। फिरोज तुगलक ने पांच बड़ी नहरों का निर्माण करवाया। फिरोज तुगलक ने तीन सौ नए नगरों की स्थापना की। इनमें हिसार, फिरोजाबाद दिल्ली, फतेहाबाद, जौनपुर, फिरोजपुर प्रमुख है। इसके शासनकाल में खिजराबाद यानी टोपरा गांव एवं मेरठ से अशोक के दो स्तंभों को लाकर दिल्ली में स्थापित किया गया था। सुल्तान फिरोज तुगलक ने अनाथ मुस्लिम महिलाओं, विधवाओं एवं लड़कियों की सहायता के लिए एक नए विभाग यानी दीवान ए खैरात की स्थापना की थी। सल्तनत कालीन सुल्तानों के शासनकाल में सबसे अधिक दासों की संख्या करीब एक लाख अस्सी हजार फिरोज शाह तुगलक के समय ही था। दासों की देखभाल के लिए फिरोज ने एक नए विभाग दीवान ए बंदगान की स्थापना की। इसने सैन्य पदों को वंशानुगत बना दिया था। ठीक है, इसने सैन्य पदों को वंशानुगत बना दिया था। इसने अपनी आत्मकथा फतुहात ए फिरोज शाही की रचना की। इसने जियाउद्दीन बर्नी एवं शम्स ए सिराज अफ्रीका को अपना संरक्षण प्रदान किया। इसने ज्वालामुखी मंदिर के पुस्तकालय से लूटे गए तेरह सौ ग्रंथों में से कुछ को फारसी में विद्वान उपाउद्दीन द्वारा दलाइल फिरोज शाही के नाम से अनुवाद करवाया। इसने चांदी एवं तांबे के मिश्रण से निर्मित सिक्के भारी संख्या में जारी करवाए, जिसे अद्धा एवं विख कहा जाता था। फिरोज तुगलक की मृत्यु सितंबर तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी में हो गई। फिरोज काल फिरोज काल में निर्मित खान ए जहां तेलंगानी को के मकबरे का तुलना जेरूसलम में निर्मित उमर उमर के मस्जिद से की जाती है। यानी फिरोज काल में निर्मित खान ए जहां तेलंगानी के मकबरे की तुलना जेरूसलम में निर्मित उमर के मस्जिद से की जाती है। सुल्तान फिरोज तुगलक ने दिल्ली में कोटला फिरोज शाह दुर्ग का निर्माण करवाया। तुगलक वंश का अंतिम शासक नासिरुद्दीन महमूद तुगलक था। इसका शासन दिल्ली से पालम तक ही रह गया था। तैमूर लंग ने सुल्तान नासिरुद्दीन महमूद तुगलक के समय तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में दिल्ली पर आक्रमण किया। नासिरुद्दीन नासिरुद्दीन के समय में ही मलिका मलिक कुशरसक, ठीक है, मलिक कुशरसक यानी पूर्वा पूर्वाधिपति की उपाधि धारण कर एक हिजड़ा मलिक सरवर ने जौनपुर में एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। देखिए, नसीरुद्दीन के समय में ही जो है मलिक कुशरसक यानी पूर्वाधिपति की उपाधि धारण कर एक हिजड़ा मलिक सरवर ने जौनपुर में एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। अब हम लोग यहाँ पे सैयद वंश को पढ़ेंगे, जिसका कि शासनकाल चौदह सौ चौदह से लेकर के चौदह सौ इक्यावन ईस्वी के मध्य था। सैयद वंश का संस्थापक खिज्र खां था। इसने सुल्तान की उपाधि न धारण कर अपने को रैयत ए आला की उपाधि से ही खुश रखा।
खिज्र खां तैमूर लंग का सेना सेनापति था। भारत से लौटते समय तैमूर लंग ने खिज्र खां को मुल्तान, लाहौर एवं दीपालपुर का शासक नियुक्त किया। खिज्र खां नियमित रूप से तैमूर के पुत्र शाहरुख को कर भेज भेजता था। खिज्र खां की मृत्यु 20 मई 1421 ईस्वी में हो गई थी। खिज्र खां के पुत्र मुबारक खां ने शाह की उपाधि धारण की थी। याहिया बिन अहमद सरहिंदी को मुबारक शाह का संरक्षण प्राप्त था। इसकी पुस्तक तारीख ए मुबारक शाही में सैयद वंश के विषय में जानकारी मिलती है। यमुना के किनारे मुबारकाबाद की स्थापना मुबारक शाह ने की थी। सैयद वंश का अंतिम सुल्तान अलाउद्दीन शाह अलाउद्दीन आलम शाह था। सैयद वंश का अंतिम सुल्तान अलाउद्दीन आलम शाह था। सैयद वंश का शासन करीब सैंतीस वर्षों तक रहा। अब हम लोग लोदी वंश को देखेंगे। लोदी वंश जिसका कि शासनकाल चौदह सौ इक्यावन से लेकर के पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी के मध्य था। लोदी वंश का संस्थापक बहलोल लोदी था। वह तेरह अप्रैल चौदह सौ इक्यावन को बहलोल शहगाजी की उपाधि से दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। दिल्ली पर प्रथम अफगान राज की स्थापना का श्रेय बहलोल लोदी को ही दिया जाता है। बहलोल लोदी ने बहलोल सिक्के का प्रचलन करवाया। वह अपने सरदारों को मकसद ए अली मकसद ए अली कहकर पुकारता था। वह अपने सरदारों से सरदारों के खड़े रहने पर स्वयं भी खड़ा रहता था। बहलोल लोदी का पुत्र निजात खां 17 जुलाई चौदह सौ नवासी ईस्वी में सुल्तान सिकंदर शाह की उपाधि से दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। 1504 ईस्वी में सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की स्थापना की। भूमि के लिए मापन के प्रमाणिक पैमाना गजे सिकंदरी का प्रचलन सिकंदर लोदी ने ही किया था। गुलरुखी शीर्षक से फारसी कविताएं लिखने वाला सुल्तान सिकंदर लोदी था। सिकंदर लोदी ने आगरा को अपनी नई राजधानी बनाया। इसके आदेश पर संस्कृत के एक आयुर्वेद ग्रंथ की फारसी में फरहंगे सिकंदरी के नाम से अनुवाद हुआ। इसने नगरकोट के ज्वालामुखी मंदिर की मूर्ति को तोड़कर उसके टुकड़े को कसाईयों को मांस तोलने के लिए दे दिया था। इसने मुसलमानों को ताजिया निकालने एवं मुसलमान स्त्रियों को पीरों तथा संतों के मजार पर जाने की पर प्रतिबंध लगा दिया। गले की बीमारी के कारण सिकंदर लोदी की मृत्यु 21 नवंबर 1517 ईस्वी को हो गई। इसी दिन इसका पुत्र इब्राहिम यानी इब्राहिम शाह की उपाधि से आगरा के सिंहासन पर बैठा। संभवतया दिल्ली के सुल्तानों में सिकंदर लोदी प्रथम सुल्तान था जो हिंदुओं हिंदुओं के त्योहारों मुख्य मुख्यतया होली में भाग लेता था।
दिल्ली की मोठ मस्जिद सिकंदर लोदी के प्रधानमंत्री यानी वजीर मियाँ भोइया ने 1505 ईस्वी में बनवाया था। 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी बाबर से हार गया। इस युद्ध में वह मारा गया। बाबर को भारत पर आक्रमण के लिए नियंत्रण निमंत्रण पंजाब के शासक दौलत खान लोधी एवं इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खान ने दिया था। सल्तनतकालीन शासन व्यवस्था। केंद्रीय प्रशासन का मुखिया सुल्तान होता था। बलबन एवं अलाउद्दीन के समय अमीर प्रभावहीन हो गए। अमीरों का महत्व चरमोत्कर्ष पर था लोदी वंश के शासनकाल में। सल्तनत काल में मंत्रिपरिषद को मजलिस ए सलवत कहा गया। मजलिस ए खास में मजलिस ए खलवत की बैठक होती थी। ठीक है, यहाँ पे सुधार लीजिएगा, मजलिस ए खलवत था, सलवत नहीं खलवत। ठीक है, मजलिस ए खास में मजलिस ए खलवत की बैठक होती थी। बार ए खास, इसमें सुल्तान सभी दरबारियों, खानों, अमीरों, मलिकों और अन्य रसोइयों को बुलाता था। बार ए आजम, सुल्तान राजकीय कार्यों का अधिकांश भाग पूरा करता था। मंत्री एवं उससे संबंधित विभाग। वजीर जो कि प्रधानमंत्री होता था, यह राजस्व विभाग का प्रमुख होता था। मुशरिफ ए मुमालिक जो कि महालेखाकार होता था, यह प्रांतों एवं अन्य विभागों से प्राप्त आय एवं व्यय का लेखा जोखा करता था। मजमुआदन, मजमुआदन यह उधार दिए गए धन का हिसाब रखता था। खजीन, खजीन जो था यह कोषाध्यक्ष होता था। आरिक ए मुमालिक दीवान ए अर्ज अथवा सैन्य विभाग का प्रमुख था। सदर उस सुदूर धर्म विभाग एवं दान विभाग का प्रमुख था। काजी काजी उल कजात सुल्तान के बाद न्याय का सर्वोच्च अधिकारी होता था, काजी उल कजात। फिर बरीद ए मुमालिक गुप्तचर विभाग का प्रमुख अधिकारी होता था। वकील ए दर सुल्तान की व्यक्तिगत सेवाओं की देखभाल करता था। दीवान ए खैरात दान विभाग था। दीवान ए बंदगान दास विभाग था। दीवान ए इश्तिहार इस्तिहाक पेंशन विभाग था। ये तीनों प्रश्न, ये जो है तीनों पूछा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। दीवान ए खैरात दान विभाग, दीवान ए बंदगान दास विभाग, दीवान ए इस्तिहाक पेंशन विभाग था। सल्तनत काल में दीवान रियासत धार्मिक मामलों, पवित्र स्थानों तथा योग विद्वानों और धर्मपरायण लोगों को वजीफा देता था, दीवान रियासत, ठीक है। इसका अध्यक्ष प्रमुख सदर होता था जो साधारणतया प्रधान काजी होता था। यह न्याय विभाग का भी अध्यक्ष होता था। अब यहाँ पे कुछ विभाग है, उसको बनाने वाला सुल्तान कौन था? जैसे दीवान ए मुस्तकराज, यह विभाग, यह वित्त विभाग था, इसको बनाया था अलाउद्दीन खिलजी ने। दीवान ए कोही, यह कृषि विभाग था, इसको बनाया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। दीवान ए अर्ज, यह सैन्य विभाग था, इसको बनाया था बलबन ने। दीवान ए बंदगान, इसको बनाया था फिरोज शाह तुगलक ने। दीवान ए खैरात फिरोज शाह तुगलक और दीवान ए इस्तिहाक फिरोज शाह तुगलक।
दीवाने इंसा नामक विभाग राज्य के पत्राचार से संबंधित रखता था। दीवाने इंसा साम्राज्य के विभिन्न भागों में जल चल रही गतिविधियों की पूर्ण जानकारी के लिए दूतों की नियुक्ति की जाती थी। ये दूत बरीद कहलाते थे। शासन के सबसे ज़्यादा विश्वास पात्र लोग ही मुख्य बरीद के पद पर नियुक्त किए जाते थे। लोक निर्माण विभाग की स्थापना फिरोज तुगलक ने की थी। यह विभाग नहरों तथा सार्वजनिक भवनों का निर्माण करता था। सल्तनत अनेक प्रांतों में बटा हुआ था, जिसे इक्ता या सूबा कहा जाता था। यहाँ का शासन नायब या बली या मुक्ति द्वारा होता था। इक्ताओं को शिकों यानी जिलों में विभाजित किया गया था, जहाँ का प्रमुख अधिकारी शिकदार होता था, जो एक सैनिक अधिकारी था। अब हम लोग राजस्व कर, राजस्व यानी कर व्यवस्था को यहाँ पे देखेंगे। उस्र, उस्र जो, जो था वह मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि कर था। खराज या गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि कर था। जकात यह मुसलमानों पर धार्मिक कर यानी कि संपत्ति का चालीसवां भाग होता था। जजिया गैर मुसलमानों पर धार्मिक कर था। यहाँ पे जो है खम्स यह लूटे हुए धन खा धन खानों अथवा भूमि में गड़े हुए खजानों से प्राप्त संपत्ति का एक बटे पाँच भाग था, जिस पर सुल्तान का अधिकार था, तथा शेष चार बटे पाँच भाग पर उसके सैनिकों अथवा खजाने को प्राप्त करने वाले व्यक्ति का अधिकार होता था। परंतु फिरोज शाह तुगलक को छोड़कर अन्य सभी शासकों ने चार बटे पाँच भाग हिस्सा स्वयं अपने अपने लिए रखा था। सुल्तान सिकंदर लोदी ने गड़े हुए खजानों में से कोई हिस्सा नहीं लिया। सिक्कों को परगनों में विभाजित किया गया था। आमिल परगने का मुख्य अधिकारी था और मुशरिफ लगान को निश्चित करने वाला अधिकारी था। एक शहर या एक सौ गांवों के शासन की देखभाल अमीर ए सदा नामक अधिकारी करता था। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम होता था। ग्राम में सबसे अधिक प्रभावशाली लोग खुद यानी छोटे जमींदार और मुकद्दम यानी मुखिया होते थे। ग्राम का एक पटवारी भी होता था। सुल्तान की अस्थायी सेना को खास खेल नाम नाम दिया गया था। ठीक है, सुल्तान की अस्थायी सेना को खास खेल नाम दिया गया था। मंगोल सेना के वर्गीकरण की दशमलव प्रणाली को सल्तनत कालीन सैन्य व्यवस्था का आधार बनाया गया था। सल्तनत काल में बारूद की सहायता से गोला फेंकने वाली मशीन को मंगलिक तथा अर्राद कहा जाता था। अब यहाँ देखिएगा, दस दस अश्वारोही बराबर एक सर एक खेल था। दस सर एक खेल बराबर एक सिला सिपाह सिपाह साल सालार होता था और दस सिपाह सिपाह सलार बराबर एक अमीर होता था और एक अमीर बराबर एक मलिक होता था और एक मलिक बराबर एक खान होता था। ठीक है, अब यहाँ देखिएगा स्थान और प्रसिद्धि के कारण क्या था। जैसे सरस्वती यह अच्छी किस्म के चावल के लिए प्रसिद्ध था। अहिवाड़ा अनहीवाड़ा जो था यह व्यापारियों का तीर्थ स्थल के रूप में था। सतगांव रेशमी रजाइयों के लिए प्रसिद्ध था। आगरा नील उत्पादों के लिए प्रसिद्ध था और बनारस सोने चांदी व जड़ी काम के लिए प्रसिद्ध था। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अलाउद्दीन खिलजी ने इक्ता प्रथा को समाप्त किया था। इक्ता प्रथा की दोबारा शुरुआत फिरोज शाह तुगलक ने की थी। सल्तनत काल में अच्छी नस्ल के घोड़े तुर्की, अरब एवं रूस से मंगवाए जाते थे। हाथी मुख्यतः बंगाल से मंगवाए जाते थे। सल्तनत कालीन कानून शरीयत, कुरान एवं हदीस पर आधारित था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मुस्लिम कानून के चार महत्वपूर्ण स्रोत थे कुरान, हदीस, इज्मा एवं कयास। सुल्तान सप्ताह में दो बार दरबार में न्याय करने के लिए उपस्थित होता था। सल्तनत काल में लगान निर्धारित करने की मिश्रित प्रणाली को मुक, मुक्ताई कहा गया है। भूमि की नाप जोख करने वाले क्षेत्रफल के लिए आधार पर लगान का निर्धारण मसाहत कहलाता था। इसकी शुरुआत अलाउद्दीन ने की थी। पूर्ण केंद्र के नियंत्रण में रहने वाली भूमि जो थी वह खालसा भूमि कहलाती थी। अलाउद्दीन ने दान की गई अधिकांश भूमि को छीनकर खालसा भूमि में परिवर्तित कर दिया था। सल्तनत कालीन मुद्रा व्यवस्था चांदी के टके और तांबे के दिरहम पर आधारित थी। देवल सल्तनत काल में अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह के रूप में प्रसिद्ध था। अब हम लोग थोड़ा विजयनगर साम्राज्य के बारे में जानते हैं। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी, जो पांच भाइयों के परिवार के अंग अंग थे। विजयनगर का शाब्दिक अर्थ है जीत का शहर। हरिहर एवं बुक्का ने विजयनगर की स्थापना विद्यारण्य संत से आशीर् विद्यारण्य संत से आशीर्वाद प्राप्त करके ही की थी। हरिहर एवं बुक्का ने अपने पिता संगम के नाम पर संगम राजवंश की स्थापना की। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी थी। विजयनगर साम्राज्य की खंडहर तुंगभद्रा नदी पर स्थित है। इसकी राजभाषा तेलुगु थी। अब यहाँ पे हम देख लेंगे संगम वंश के प्रमुख शासक कौन थे? हरिहर, फिर फिर बुक्का प्रथम, फिर हरिहर द्वितीय, फिर देवराय प्रथम, फिर देवराय द्वितीय, फिर मल्लिकार्जुन और फिर विरूपाक्ष द्वितीय। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिएगा अष्ट दिग्गज में शामिल कवि कौन कौन थे जो कि यहाँ विजयनगर साम्राज्य में रहते थे। जैसे कि देख सकते हैं आप यहाँ पे हरिहर एवं बुक्का पहले वारंगल के काकतीय शासक प्रजा प्रजा प्रताप रुद्रदेव के सामंत थे। विजयनगर साम्राज्य पर क्रमशः निम्न वंशों के ने शासन किया: संगम वंश, सलूब एवं तुलुब वंश एवं अराबीडु वंश। ठीक है, ये सब जो है शासन किए। उसके बाद फिर बुक्का प्रथम ने देवमार्ग प्रतिष्ठापक की उपाधि धारण की थी। हरिहर द्वितीय ने संगम शासकों में सबसे पहले महाराजाधिराज की उपाधि धारण की। इटली के यात्री निकोलो कांटी विजयनगर की यात्रा पर देवराज देवराय प्रथम के शासनकाल में आया। इसने दास प्रथा के बारे में विस्तृत वर्णन किया है।
देवराय प्रथम ने तुंगभद्रा नदी पर एक बांध बनवाया ताकि जल की कमी दूर करने के लिए नगर में नहरें ला सके। सिंचाई के लिए उसने हरिद्रा नदी पर भी बांध बनवाया। संगम वंश का सबसे प्रतापी राजा देवराय द्वितीय था। इसे इमाडी देवराय भी कहा जाता था। फारसी राजदूत अब्दुल रज्जाक देवराय द्वितीय के शासनकाल में विजयनगर आया था। इसके अनुसार विजयनगर में पुलिस वालों का वेतन वेश्यालय की आय से दी जाती थी। तेलुगु कवि श्रीनाथ कुछ दिनों तक देवराय द्वितीय के दरबार में रहे थे। फरिश्ता के अनुसार देवराय द्वितीय ने अपनी सेना में दो हजार मुसलमानों को भर्ती किया था एवं उन्हें जागीरें दी थी। एक अभिलेख में देवराय द्वितीय को गजबेटक यानी हाथियों का शिकारी कहा गया है। देवराय द्वितीय ने संस्कृत ग्रंथ महानाटक सुधानिधि एवं ब्रह्मसूत्र पर भाष्य लिखा। मल्लिकार्जुन को प्रौढ़ देवराय भी कहा जाता था। सालुव नरसिंह ने विजयनगर में दूस, विजयनगर में दूसरे राजवंश सालुव वंश यानी चौदह सौ पिचासी से पंद्रह सौ छः ईस्वी की स्थापना की। तुलु वंश की स्थापना वीर वीर नरसिंह ने की थी। तुलु वंश का महान शासक कृष्णदेव राय था। वह 8 अगस्त 1509 ईस्वी को शासक बना। सालुव तिम्मा कृष्णदेव राय का योग मंत्री एवं सेनापति था। बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा में कृष्णदेव राय को भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक बताया था। कृष्णदेव राय के शासनकाल में पुर्तगाली यात्री डिमिगोस पायस विजयनगर आया था। कृष्णदेव राय के दरबार में तेलुगु साहित्य के आठ सर्वश्रेष्ठ कवि रहते थे, जिन्हें अष्टदिग्गज कहा जाता था, जो कि मैंने ऊपर दिखाया था। अष्टदिग्गज तेलुगु कवियों में अल, अलसनी पेद्दन सर्व सर्वप्रमुख था, जो संस्कृत एवं तेलुगु दोनों भाषाओं का विद्वान था। इसे तेलुगु कवि का पितामह यानी आंध्र कविता का पितामह की उपाधि भी प्राप्त थी। उसके शासनकाल में को तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग कहा गया है। कृष्णदेव राय ने तेलुगु में अमुक अमुक्त माल्याद एवं संस्कृत में जाम्बवती कल्याणम और उषा परिणय की रचना की है। विजयनगर साम्राज्य में नंदी नागढ़ी लिपि का प्रयोग होता है। विजयनगर साम्राज्य में नंदीनागढ़ी लिपि का प्रयोग होता है। नागलपुर नामक नए नगर हजारा राम एवं विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण कृष्णदेव राय ने करवाया था। इसके अतिरिक्त कृष्णदेव राय ने चिदम्बरम मंदिर, अम्बारम में पार्वती का मंदिर एवं कांचीपुरम में वरदराज एवं एकम्बरा एकम्बर नाथ मंदिर का निर्माण करवाया था। कृष्णदेव राय की मृत्यु पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी को हो गई। कृष्णदेव राय ने आंध्र भोज, अभिनव भोज, आंध्र पितामह आदि उपाधि धारण की थी। तुलु वंश का अंतिम शासक सदाशिव था। राजसी तंगड़ी या तालीकोटा या बन्नी हट्टी का युद्ध जो है तेईस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी को हुआ। इस युद्ध के कारण विजयनगर का पतन हुआ।
विजयनगर के विरुद्ध बने दक्षिण राज्यों में राज्यों के संघ में शामिल था बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा एवं बीदर। इन संयुक्त मोर्चा के नेतृत्व अली अली आदिल शाह कर रहा था। तालीकोटा के युद्ध में विजयनगर का नेतृत्व राम राय कर रहा था। विजयनगर के राजाओं और बहमनी के सुल्तानों के हित हित तीन अलग अलग क्षेत्रों में आपस में टकराते थे, तुंगभद्रा के दोआब में, कृष्णा गोदावरी के कछार में और मराठा बारा प्रदेश में। तालीकोटा युद्ध के बाद सदाशिव ने तिरुमल के सहयोग से पेनुकोंडा को राजधानी बनाकर शासन करना प्रारंभ किया। विजयनगर के चौथे राजवंश अरावीडु वंश, जो कि पंद्रह सौ सत्तर से सोलह सौ बहत्तर ईस्वी की स्थापना तिरुमल ने सदाशिव को अपदस्थ पर कर पेनु पेनुकोंडो में किया था। ठीक है, चलिए आगे हम देखते हैं। यहाँ फिर से देखिएगा, विजयनगर के चौथे राजवंश आरिबीडु अराबीडु वंश की स्थापना जो है तिरुमल ने सदाशिव को अपदस्थ कर पेनुकोंडा में किया। अराबीडु वंश का अंतिम शासक रंग तृतीय था। अराबीडु शासक वेंकट द्वितीय के शासनकाल में ही बोडेयार ने 1612 ईस्वी में मैसूर राज्य की स्थापना की थी। विजयनगर साम्राज्य की प्रशासनिक इकाई का क्रम घटते हुए इस प्रकार था: प्रांत, मंडल, कोट्टम या बलनाडु जिला, नाडु मेला ग्राम, 50 ग्राम का समूह, ऊर गांव। विजयनगर कालीन शासकों को नाय, नायक कहा जाता था। ये नायक वस्तुतः भूसामंत थे जिन्हें राजा वेतन के बदले अथवा उनकी अधीनस्थ सेना के रख रखाव के लिए विशेष भूमंड भूखंड दे देता था, जो अमरम कहलाता था। अयंगर व्यवस्था। प्रशासन को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए प्रत्येक गांव को एक स्वतंत्र इकाई के रूप में संगठित किया गया था। इन ग्रामीण इकाइयों पर शासन हेतु बारह प्रशासकीय अधिकारियों की नियुक्ति की जाती थी, इन जिनको सामूहिक रूप से अयंगर कहा जाता था। ये अवैतनिक होते थे। इनकी सेवाओं के बदले सरकार इन्हें पूर्णतः लगान मुक्त व करमुक्त भूमि प्रदान करती थी। इनका पद आनुवंशिक होता था, वह इस पद को बेच या गिरवी रख सकता था। ग्राम स्तर की कोई भी संपत्ति इन अधिकारियों की इजाज़त के बगैर न तो बेची जा सकती थी और न ही दान में दी जा सकती थी। विजयनगर आने वाला प्रमुख विदेशी यात्री और जो है वह किसके शासनकाल में आया था, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे निकोलो कोंटी, जो कि इटली देश का था, यह चौदह सौ बीस ईस्वी में देवराय प्रथम के शासनकाल में आया था। अब्दुल रज्जाक यह फारसी का फारस देश का था, यह चौदह सौ बयालीस ईस्वी में देवराय द्वितीय के शासनकाल में आया था।
फिर है नूनीज। नूनीज जो था पुर्तगाल का था, यह तेरह सौ पैंतीस ईस्वी में अच्युत राय के दरबार में आया था। डोमिंग पायस यह पुर्तगाल का निवासी था, यह पंद्रह सौ पंद्रह ईस्वी में कृष्णदेव राय के दरबार में आया था। बारबोसा यह पुर्तगाली का वायसराय था, पंद्रह सौ पंद्रह सोलह में कृष्णदेव राय के दरबार में आया था।
कर्णिक नामक अयंगर के पास जमीन के क्रय विक्रय से संबंधित समस्त दस्तावेज होते थे। विजयनगर साम्राज्य की आय का सबसे बड़ा स्रोत लगान था। भू राजस्व की दर उपज का एक बटे छठवां भाग था। विवाह कर वर एवं वधू दोनों से लिया जाता था। विधवा से विवाह करने वाले इस कर से मुक्त थे। उम्बली उम्बली जो थे उम्बली जो थे ग्राम में विशेष सेवाओं के बदले दी जाने वाली लगान मुक्त भूमि की भूधारण पद्धति थी। रथ कोगड़े कोड़गे युद्ध में शौर्य का प्रदर्शन करने वाले मृत लोगों के परिवार को दी गई भूमि को कहा जाता था रथ कोड़गे। कुटम्मी कुटम्मी ब्राह्मण मंदिर या बड़े भूस्वामी जो स्वयं कृषि नहीं करते थे, किसानों को पट्टे पर भूमि दे देते थे, ऐसी भूमि को कुटग्गी कहा जाता था। वे कृषक मजदूर जो भूमि के क्रय विक्रय के साथ ही हस्तांतरित हो जाते थे, कुदी कहलाते थे। युद्ध में वीरता दिखाने वाले पुरुषों के लिए गंडपेद्र नामक पैर में धारण करने वाले कड़े को सम्मान का प्रतीक माना जाता था। कृष्णदेव राय के दरबार में महिला अंगरक्षिकाओं का वर्णन मिलता है। विजयनगर का सैन्य विभाग कदाचार कहलाता था तथा इस विभाग का उच्च अधिकारी दंडनायक या सेनापति होता था। टकसाल विभाग को जोरी खाना कहा जाता था। चेटियों की तरह व्यापार में निपुण दस्तकार वर्ग के लोगों को वीर वीर पजाल कहा जाता था। उत्तर भारत से दक्षिण भारत में आकर बसे लोगों को बड़वा कहा जाता था। विजयनगर में दास प्रथा प्रचलित थी। मनुष्यों के क्रय विक्रय के मनुष्य के मनुष्यों के क्रय विक्रय को वेशवग कहा जाता था। पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं था, परंतु सती प्रथा स्वैच्छिक विद्यमान थी। बाल विवाह समान प्रथा थी। मंदिरों में रहने वाली स्त्रियों को देवदासी कहा जाता था। इनको आजीविका के लिए भूमि या नियमित वेतन दिया जाता था। विजयनगर के मंदिर स्थापत्य की एक प्रमुख विशेषता कल्याण मंडप एवं हजार स्तंभों वाला गोपुरम का निर्माण था। कल्याण मंडप में देवता का विवाह समारोह मनाया जाता था। मंदिर के साथ देवता की पत्नी हेतु अम्मान मंदिर का भी निर्माण होता था। तिरुपति मंदिर को तिरुपति मंदिर में कृष्णदेवराय एवं उनकी पत्नियां तिरुमल एवं चिंता देवी तथा वेंकट प्रथम आदि की मूर्तियां हैं। महानवमी का त्यौहार विजयनगर का प्रमुख राज्योत्सव था। यह उत्सव देवी दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए था। विजयनगर काल की कन्नड़ कृतियों में भीमक द्वारा रचित बास बासव पुराण अत्यंत प्रसिद्ध लिंगायत धर्म ग्रंथ है। मधुरा विजयम बुक्का प्रथम के पुत्र कुमार कंपन की पत्नी गंगा देवी की रचना है।
कृष्णदेव राय और राम राय एक अच्छे संगीतज्ञ हैं, संगीतज्ञ थे। लक्ष्मी नारायण कृष्णदेव राय का दरबारी संगीतकार था। उसने संगीत सूर्योपासना नामक पुस्तक की रचना की थी। संत विधरण्य ने संगीत संगीत ग्रंथ संगीत सार की रचना की थी। संत विधरण्य ने संगीत ग्रंथ संगीत सार की रचना की थी। वीणा विजयनगर साम्राज्य का सर्वाधिक प्रसिद्ध और लोकप्रिय संगीत वाद्य था। विजयनगर की चित्रकला लिपाक्षी कला के नाम से जानी जाती है। इस चित्रकला के विषय रामायण एवं महाभारत के लिए के से लिए गए हैं। यानी इस चित्रकला के विषय जो है रामायण एवं महाभारत से लिए गए हैं। विजयनगर में नृत्य और संगीत को मिलाकर एक शैली विकसित हुई जो यक्षिणी शैली के नाम से जानी जाती है। विजयनगर का सर्वाधिक प्रसिद्ध सिक्का स्वर्ण का बाराह था। इसका वजन बारह बावन ग्रेन था, जिसे विदेशी यात्रियों ने हूण, परदौस या पगोड़ा के रूप में लिखित किया है। सोने के छोटे सिक्के को प्रताप तथा फणम कहा जाता था। प्रताप 26 ग्रेन तथा फणम 5.5 ग्रेन का होता था। चांदी के छोटे सिक्के को तार कहा जाता था। विजयनगर के पश्चिमी तटीय क्षेत्रों में क्रूजेडो यानी पुर्तगाली, दीनार फारसी, फ्लोरीन और डुकेट इटली मुद्राएं प्रचलित थी। बहमनी राज्य। मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में हसन गंगू ने बहमनी राज की स्थापना की। वह अलाउद्दीन हसन बहमन शाह के नाम से सिंहासन पर बैठा और गुलबर्गा गुलबर्गा को अपनी राजधानी बनाया। इसकी राजभाषा मराठी थी। इसने अपने साम्राज्य को चार प्रांतों में गुलबर्गा, दौलताबाद, बरार एवं बीदर में बांटा। इसकी मृत्यु 11 फरवरी तेरह सौ अंठावन ईस्वी को हो गई। इस अलाउद्दीन हसन के पश्चात उसका पुत्र मुहम्मद शाह प्रथम सुल्तान बना। इसके काल में ही सबसे पहले बारूद का प्रयोग बुक्का के विरुद्ध हुआ था। भीमा नदी के तट पर फिरोज फिरोजाबाद की स्थापना ताज उद्दीन फिरोज ने की थी। भीमा नदी के तट पर फिरोजाबाद की स्थापना ताज उद्दीन फिरोज ने की थी। फिरोज खगोलिकी को प्रोत्साहन प्रोत्साहन देता था और उसने और उसने दौलताबाद के पास एक वैधशाला बनवाई थी। फरिश्ता के अनुसार फिरोज फारसी, अरबी और तुर्की के अतिरिक्त तेलुगु, कन्नड़ और मराठी भाषा का भी ज्ञाता था। फिरोज शाह बहमनी का सबसे बड़ा कार्य प्रशासन में बड़े स्तर पर हिंदुओं को सम्मिलित करना था। चौल और दभोल इसके इन इसके समय के प्रमुख बंदरगाह थे। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रांतपति तरफदार के विशेष विरुद्ध, जिसे प्रांत यानी तरफ और विशेष उसके विरुद्ध, जिसे दौलताबाद, मनसब ए आली, बरार, मजलिस ए आली, बिदर, आजम ए हुमायूं और गुलबर्गा मलिक नायब। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। शिहाबुद्दीन अहमद प्रथम ने अपनी राजधानी गुलबर्गा से हटाकर बीदर में स्थापित की। इसने बीदर का नया नाम मुहम्मदाबाद रखा। मुहम्मद तृतीय के शासनकाल में ख्वाजा जहां की उपाधि से महमूद गवां यानी ईरानी को प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। मुहम्मद तृतीय के आदेश पर चौदह सौ बेरासी में सत्तर वर्ष की अवस्था में महमूद गवां को फांसी दे दी गई। महमूद गवां ने बीदर में एक महाविद्यालय मदरसा की स्थापना कराई। इसका भवन तिमजला था। इसमें एक हज़ार अध्यापक और विद्यार्थी रह सकते थे। इन्हें उन्हें भोजन और कपड़ा भी राज की ओर से मुफ्त मुफ्त में दिया गया था। रियाजुल इंसा नाम से महमूद गवां के पत्रों का संग्रह किया गया है। चौदह सौ सत्तर ईस्वी में रूसी यात्री निकितन बहमनी साम्राज्य बीदर की यात्रा पर आया था। इस समय बहमनी राज पर मुहम्मद तृतीय का शासन था। बीजापुर गुलबर्गा तरफा सबसे महत्वपूर्ण में शामिल था। बीजापुर गुलबर्ग गुलबर्गा तराफ सबसे महत्वपूर्ण में शामिल था। कालीम कालीम उल्लाह बहमनी वंश का अंतिम शासक था। इसकी मृत्यु के समय बहमनी राज्य पांच पांच स्वतंत्र राज्यों में बट गया। इन स्वतंत्र राज्यों में सबसे संबंधित विवरण इस प्रकार है, जैसा कि आप देख सकते हैं। बीजापुर बीजापुर वंश जो है आदिल शाही, इसके संस्थापक यूसुफ आदिल शाह जो था, इसका स्थापना चौदह सौ नवासी में होता है। अहमदनगर यह जो है निजाम शाही वंश का था और इसके संस्थापक मलिक अहमद थे, जो कि चौदह सौ नब्बे ईस्वी में इसकी स्थापना करते हैं। बरार यह जो है इमाद शाही वंश का शासन था यहाँ, और फतेह उल्लाह इमाद शाह जो है चौदह सौ नब्बे में इसकी स्थापना करते हैं। गोलकुंडा कुतुब शाही वंश था और कुतुब कुतुब शाह जो है कुतुब शाह पंद्रह सौ बारह में यहाँ इसकी स्थापना की थी। फिर बीदर बीदर में जो है बरीद शाही वंश था और अमीर अली अमीर अली बरीद जो है पंद्रह सौ छब्बीस में इसके स्थापना करते हैं। मोहम्मद बन के मंत्री सैफुद्दीन गौरी ने केंद्रीय शासन का कार्य कई विभागों में बांटा और आठ मंत्रियों को नियुक्त किया, जो इस प्रकार है। आप जैसा कि देख सकते हैं, वकील ए सल्तनत दिल्ली के मलिक नायब के समान था। फिर वकील ए कुल मंत्रियों के कार्यों का निरीक्षण यानी वकील को छोड़कर, अमीर ए जुमला अर्थ विभाग का अध्यक्ष, वजीर ए अशरफ विदेशी नीति एवं दरबार संबंधी नियमों का निष्पादन, नाजीर वह अर्थ विभाग से संबंधित था, पेशा पेशव वकील ए सल्तनत का सहायक था, कोतवाल नगर का मुख्य पुलिस अधीक्षक था, सदरे ए जहां न्याय न्याय विभाग धर्म तथा दान विभाग का अध्यक्ष था। सुल्तान के महल तथा दरबार की सुरक्षा के लिए विशेष अंगरक्षक सैनिक दल था, जिसे खास ए खेल कहा जाता था। यह चार भा, भागों में भागों या नौवत में विभाजित थे, जिसके मुख्य अधिकारी सर ए नौवत होता था। बीजापुर के शासक अली आदिल शाह को सूफी कहते थे। अकबर से पहले उसने अपने दरबार में कैथोलिक मिशनरियों को बुलाया था। उसने अपने पुस्तकालय का अध्यक्ष प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान बामन पंडित को बनाया था।
उसके उत्तराधिकारियों ने संस्कृत एवं मराठी भाषा को प्रश्रय देना जारी रखा था। इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय को अबला बाबा या गरीबों का दोस्त कहा जाता था। उसने किताब ए नौरस नाम की एक पुस्तक की रचना की, जिसमें गीतों को विभिन्न रागों में बांध बांधकर प्रस्तुत किया किया गया था। उसने नौरसपुर नाम से एक नई राजधानी बनाई। अपने व्यापक दृष्टिकोण के कारण यह जगत गुरु कहलाता था। उसने विठोबा की उपासना के केंद्र पंढरपुर को भी अनुदान दिए थे। मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने पंद्रह सौ इक्यानवे बानवे में हैदराबाद के बीच में चार मीनार बनवाई। इसमें चारों दिशाओं में चार ऊंचे मेहराब हैं जो चौमंजिला है और जिसमें से प्रत्येक की ऊंचाई 48 मीटर है। हैदराबाद शहर को कुली कुतुब शाह ने ही बसाया था। इब्राहिम रोज़ा और गोल गुंबज बीजापुरी इमारतों में सबसे प्रसिद्ध है, यानी इब्राहिम रोज़ा और गोल गुंबज बीजापुरी इमारतों में सबसे प्रसिद्ध है। इब्राहिम रोज़ा इब्राहिम आदिल शाह का मकबरा है। 1680 में बनाए गए गोल गुंबज का गुंबद इतना विशाल है जितना विशाल एकल गुंबद कभी नहीं बनाया गया। इसके समय अनुपात संगतिपूर्ण है। चारों कोनों पर बनी ऊंची और गोलाकार मीनारों इसकी छवि को एक संतुलन प्रदान करती है। कहा जाता है कि कहा जाता है मुख कक्ष से मुख मुख कक्ष के एक ओर फुसफुसाहट की आवाज़ जाए तो उसे दूसरे छोर पर भी सुना जा सकता है। अब हम बात करेंगे स्वतंत्र प्रांतीय राज्य का, जैसे कि जौनपुर। जौनपुर की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने अपने भाई जूना खां या मोहम्मद बिन तुगलक की स्मृति में की थी। जौनपुर में स्वतंत्र शर्की राजवंश की स्थापना मलिक सरवर यानी ख्वाजा जहान ने की थी। ख्वाजा जहां को मलिक उत्सर्ग यानी पूर्व का स्वामी की उपाधि तेरह सौ चौरानवे ईस्वी में फिरोज शाह तुगलक के पुत्र सुल्तान महमूद ने दी थी। जौनपुर के अन्य प्रमुख शासक थे मुबारक शाह, जो कि तेरह सौ निन्यानवे से चौदह सौ दो ईस्वी, शमसुद्दीन इब्राहिम शाह, जो कि चौदह सौ दो से चौदह सौ छत्तीस ईस्वी, महमूद शाह चौदह सौ छत्तीस से इक्यावन ईस्वी एवं अंतिम शासक हुसैन शाह चौदह सौ अंठावन से पंद्रह सौ ईस्वी। लगभग पचहत्तर वर्ष तक स्वतंत्र रहने के बाद जौनपुर पर बहलोल लोदी ने कब्जा कर लिया। शर्की शासक ने शर्की शासक के अंतर्गत विशेषकर इब्राहिम शाह के समय में जौनपुर में साहित्य एवं स्थापत्य स्थापत्य कला के क्षेत्र में हुए विकास के कारण जौनपुर को भारत के सिराज के नाम से जाना गया है। अटाला देवी की मस्जिद का निर्माण 1408 ईस्वी में शर्की सुल्तान इब्राहिम शाह द्वारा किया गया था। अटाला देवी मस्जिद का निर्माण कन्नौज के राजा विजय चंद्र द्वारा निर्मित अटाला देवी की मंदिर को तोड़कर किया गया था। जामा मस्जिद का निर्माण 1470 ईस्वी में हुसैन शाह सरकी के द्वारा किया गया था। पीर बोधन नामक सूफी संत इस काल का एक महान संगीतकार था।
झंझरी मस्जिद मस्जिद जो है 1430 ईस्वी में इब्राहिम शर्की के द्वारा एवं लाल दरवाज़ा मस्जिद का निर्माण मोहम्मद शाह के द्वारा 1450 ईस्वी में किया गया था। अब बात करेंगे हम लोग कश्मीर का। तो कश्मीर जो कि सुहादेव नामक एक हिंदू ने 1301 ईस्वी में कश्मीर में हिंदू राज्य की स्थापना की थी। तेरह सौ उनतालीस चालीस ईस्वी में कश्मीर में शाह मीर के द्वारा प्रथम मुस्लिम वंश की स्थापना की गई। कश्मीर का प्रथम मुस्लिम शासक शाह मीर था, जो शमसुद्दीन शाह मीर के नाम से गद्दी पर बैठा। इसने अपनी राजधानी इंद्रकोट में स्थापित की। अलाउद्दीन ने राजधानी इंद्रकोट से हटाकर अली अलाउद्दीनपुर यानी श्रीनगर में स्थापित की। हिंदू मंदिरों एवं मूर्तियों को तोड़ने के कारण सुल्तान सिकंदर शाह तेरह सौ नवासी से चौदह सौ तेरह ईस्वी को बुत शिकन कहा गया है। ठीक है, बुत शिकन किसको कहा गया है? सुल्तान सिकंदर शाह को। चौदह सौ बारह चौदह सौ बीस ईस्वी में जैन उल आबदीन चौदह सौ बीस ईस्वी में जैन उल आबदीन सिंहासन पर बैठा। इसकी धार्मिक सहिष्णुता के कारण इसे कश्मीर का अकबर कहा गया। इसने जजिया हटा दिया, गोवध निषिद्ध कर दिया तथा सती प्रथा पर से प्रतिबंध हटा दिया। जैन उल आबदीन के प्रशासन में अनेक हिंदुओं को ऊंचे पद प्राप्त थे। श्री भट्ट उसका न्याय मंत्री और दरबारी चिकित्सक था। वुलर झील स्थित जैनालंका इसके काल काल की अभियांत्रिकी उन्नति का उत्कृष्ट नमूना है। जैन उल आबदीन फारसी, संस्कृत, कश्मीरी, तिब्बती आदि भाषाओं का ज्ञाता था। इसने महाभारत एवं राजतरंगिणी को फारसी में अनुवाद करवाया था। अब हम बात करेंगे बंगाल का। तो बंगाल इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बिन बख्तियार खिलजी ने बंगाल को दिल्ली सल्तनत में मिलाया। गयासुद्दीन तुगलक ने बंगाल को तीन भागों में विभाजित किया, लखनौती उत्तर बंगाल, सोनारगांव पूर्वी बंगाल, सतगांव दक्षिण बंगाल। तेरह सौ पैंतालीस ईस्वी में हाजी इलियास बंगाल के विभाजन को समाप्त कर शमसुद्दीन इलियास शाह के नाम से बंगाल का शासक बना। पांडुआ में अदीना मस्जिद का निर्माण तेरह सौ चौंसठ ईस्वी में सुल्तान सिकंदर शाह ने करवाया था। बंगाल का शासक गयासुद्दीन आजम शाह तेरह सौ नवासी से चौदह सौ नौ ईस्वी अपनी न्यायप्रियता के लिए जो है प्रसिद्ध था। अलाउद्दीन हुसैन शाह चौदह सौ तिरानवे से पंद्रह सौ अठारह ईस्वी ने राजधानी को पांडुआ से गौड़ स्थानांतरित किया था। महाप्रभु चैतन्य अलाउद्दीन के समकालीन थे। अलाउद्दीन ने सत्यपीर नामक आंदोलन की शुरुआत की। मालाधर बसु ने अलाउद्दीन के शासनकाल में ही श्री कृष्ण विजय की रचना कर गुणराज खान की उपाधि धारण की। इनके बेटे को सत सत्यराज खान की उपाधि दी गई। नसीरुद्दीन नुसरत शाह ने गौड़ में बाड़ा सोना एवं कदम रसूल मस्जिद का निर्माण करवाया था।
मालवा। मालवा जो है दिलावर खां ने 1401 ईस्वी में मालवा को स्वतंत्र घोषित किया। दिलावर खां का पुत्र अलप खां हुशंग शाह की उपाधि धारण कर 1405 ईस्वी में मालवा का शासक बना। इसने अपनी राजधानी को धार से मांडू स्थानांतरित किया। मालवा में खिलजी वंश की स्थापना महमूद शाह ने की। गुजरात के शासक बहादुर बहादुर शाह ने महमूद शाह द्वितीय को युद्ध में परास्त कर उसकी हत्या कर दी और मालवा को गुजरात में मिला लिया। मांडू के किले हिंडोला भवन या दरबार दरबार हॉल का निर्माण हुशंग शाह ने करवाया था। इस किले में सर्वाधिक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है दिल्ली दरवाज़ा। बाज बहादुर एवं बाज बहादुर एवं रूपमती का महल का निर्माण सुल्तान नसीरुद्दीन शाह द्वारा करवाया गया था। जहाज महल का निर्माण गयासुद्दीन खिलजी ने मांडू में करवाया था। कुश कुशक महल को महमूद खिलजी ने फतेहाबाद नामक स्थान पर बनवाया था। गुजरात गुजरात के शासक राजा कर्ण को पराजित कर अलाउद्दीन ने बारह सौ संतानवे ईस्वी में इसे दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था। तेरह सौ इक्यानवे ईस्वी में महमूद शाह तुगलक शाह तुगलक द्वारा नियुक्त गुजरात का सूबेदार जफर खां ने सुल्तान मुजफ्फर शाह की उपाधि ग्रहण कर चौदह सौ सात ईस्वी में गुजरात का स्वतंत्र सुल्तान बना। गुजरात के प्रमुख शासक थे अहमद शाह, महमूद शाह बेगड़ा और बहादुर शाह। अहमद शाह ने असवाल के निकट साबरमती नदी के किनारे अहमद अहमदाबाद नामक नगर बसाया और पाटन से राजधानी हटाकर अहमदाबाद को राजधानी बनाया। किसने? अहमद शाह ने। गुजरात का सबसे प्रसिद्ध शासक महमूद बेगड़ा था। महमूद बेगड़ा ने गिरनार के निकट मुस्तफ़ाबाद नामक नगर और चंपानेर के निकट मोहम्मदाबाद नगर बसाया था। मेवाड़। अलाउद्दीन खिलजी ने 1303 ईस्वी में मेवाड़ के गुही गुहिलौत राजवंश के रत्न सिंह को पराजित कर मेवाड़ को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया। गुहिलौत वंश की एक शाखा सिसोदिया वंश के हमीर देव ने मुहम्मद तुगलक को हराकर पूरे मेवाड़ को स्वतंत्र करा लिया। राणा कुंभा ने 1448 ईस्वी में चित्तौड़ में एक विजय स्तंभ की स्थापना की। खानवा का युद्ध पंद्रह ईस्वी में राणा सांगा एवं बाबर के बीच हुआ, जिसमें बाबर विजयी हुआ। पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हल्दी घाटी का युद्ध राणा प्रताप एवं अकबर के बीच हुआ, जिसमें अकबर विजयी हुआ। मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़गढ़ थी। जहांगीर ने मेवाड़ को मुगल साम्राज्य में मिलाया था। खानदेश। तुगलक वंश के पतन के समय फिरोज शाह तुगलक के सूबेदार मलिक अहमद राजा फारूखी ने नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के बीच तेरह सौ बिरासी ईस्वी में खानदेश की स्थापना की। खानदेश की राजधानी बुरहानपुर थी। इसका सैनिक मुख्यालय असीरगढ़ था। 1601 ईस्वी में अकबर ने खानदेश को मुगल साम्राज्य में मिला लिया।
अब बात करते हैं हम लोग सूफी आंदोलन का। तो अबू हाशिम ने सबसे पहले सूफी शब्द का प्रयोग किया था। किसने? अबू हाशिम ने। जो लोग सूफी संतों से शिष्यता ग्रहण करते थे उसे उन्हें मुरीद कहा जाता था। सूफी जिन आश्रमों में निवास करते थे उन्हें खानकाह या मठ कहा जाता था। सूफियों के धर्म संघ बाशारा इस्लामी इस्लामी सिद्धांत के समर्थक और बेशारा इस्लामी सिद्धांत से बंधे नहीं में विभाजित थे, यानी बाशारा और बेशारा में। भारत में चिश्ती एवं सुहरावर्दी सिलसिले की जड़ें काफ़ी गहरी थी। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने भारत में चिश्ती सिलसिला की सिलसिला की शुरुआत की। चिश्ती सिलसिला का मुख्य केंद्र अजमेर था। चिश्ती सिलसिला के कुछ अन्य महत्वपूर्ण संत थे जैसे कि निजामुद्दीन औलिया, बाबा फरीद, बख्तियार बख्तियार काकी एवं शेख बुरहानुद्दीन गरीब। ठीक है, शेख बुरहानुद्दीन गरीब बाबा फरीद बख्तियार काकी के शिष्य थे। बाबा फरीद की रचनाएं गुरु ग्रंथ साहिब में शामिल है। बाबा फरीद के दो महत्वपूर्ण शिष्य थे निजामुद्दीन औलिया एवं अलाउद्दीन साबिर। हजरत निजामुद्दीन औलिया ने अपने जीवन काल में दिल्ली के सात सुल्तानों का शासन देखा था। इनके प्रमुख शिष्य थे शेख सलीम चिश्ती, अमीर खुसरो, अमीर हसन देहलवी। शेख बुरहानुद्दीन गरीब ने 1340 ईस्वी में दक्षिण भारत के क्षेत्रों में चिश्ती संप्रदाय की शुरुआत की और दौलताबाद को मुख्य केंद्र बनाया। सूफियों के सुहरावर्दी धर्मसंघ या सिलसिला की स्थापना शेख शिहाबुद्दीन सुहरावर्दी ने की, किंतु बारह सौ बासठ ईस्वी में इसके सुदृढ़ संचालन का श्रेय शेख बहरुद्दीन जकारिया को है। इन्होंने सिंध एवं मुल्तान को मुख्य केंद्र बनाया। सुहरावर्दी धर्मसंघ के अन्य प्रमुख संत थे जलालुद्दीन तबरीजी, सैयद सुर्ख जोश, बुरहान आदि। सुहरावर्दी सिलसिला ने राज्य के संरक्षण को स्वीकार किया था। शेख अब्दुल अब्दुल्ला शेख अब्दुल्ला सतारी ने सतारी सिलसिले की स्थापना की थी। इसका मुख्य केंद्र बिहार था। कादरी धर्म संघ या सिलसिला की स्थापना सैयद अबुल कादिर अल जिलानी ने बगदाद में की थी। भारत में इस सिलसिला के प्रवर्तक मोहम्मद गौस थे। इस सिलसिले के अनुयायी गाने बजाने के विरोधी थे। ये लोग शिया मत के विरुद्ध थे। राजकु राजकुमार दारा यानी शाहजहां का ज्येष्ठ पुत्र कादिर सिलसिला के मुल्ला शाह का शिष्य था। नक्शबंदी धर्म या सिलसिला की स्थापना ख्वाजा उबैदुल्ला ने की थी। भारत में इस सिलसिला की स्थापना ख्वाजा बकी बिल्लाह ने की थी। भारत में इसके व्यापक प्रचार का श्रेय बाकी बिल्लाह के शिष्य अकबर के समकालीन शेख अहमद सहर सरहिंदी को था। फिरदौसी सुहरावर्दी सिलसिला की ही एक शाखा थी जिसका कार्यक्षेत्र बिहार था। इस सिलसिले को शेख शरीफुद्दीन याहिया ने लोकप्रिय बनाया। याहिया ख्वाजा निजामुद्दीन के शिष्य थे।
भक्ति आंदोलन। छठी शताब्दी में भक्ति आंदोलन का शुरुआत तमिल क्षेत्र से हुई, जो कर्नाटक और महाराष्ट्र में फैल गई। भक्ति आंदोलन का विकास बारह अलवार वैष्णव संतों और तिरसठ नयनार शैव संतों ने किया। शैव नयनार और वैष्णव अलवार जैनियों और बौद्धों के अपरिग्रह को अस्वीकार कर ईश्वर के प्रति व्यक्तिगत भक्ति को ही मुक्ति का मार्ग बताते हैं। अलवार शब्द का अर्थ है अंत ज्ञान। अंत ज्ञान रखने वाला वह व्यक्ति जो ईश्वरीय चिंतन में पूर्णतः विलीन हो गया हो। अलवारों में एकमात्र महिला साध्वी अंडाल का नाम मिलता है, जिसके भक्ति गीतों में कृष्ण कथाएं अधिक मिलती है। शैव संत अप्पार ने पल्लव राजा महेंद्र वर्मन को शैव धर्म स्वीकार करवाया था। भक्ति कवि संतों को संत कहा जाता था। भक्ति कवि संतों को संत कहा जाता था और उनके दो समूह थे। प्रथम समूह वैष्णव संत थे जो महाराष्ट्र में लोकप्रिय हुए। वे भगवान विठोबा के भक्त थे। विठोबा पंथ के संत और उनके अनुयायी बरकरी या तीर्थयात्री पथ कहलाते थे, क्योंकि हर वर्ष पंढरपुर की तीर्थयात्रा पर जाते थे। और दूसरा समूह पंजाब एवं राजस्थान के हिंदी भाषी क्षेत्रों में सक्रिय था और इनकी निर्गुण भक्ति यानी हर विशेषता से परे भगवान की भक्ति में आस्था थी। भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत में रामानंद के द्वारा लाया गया। बंगाल में कृष्ण भक्ति की प्रारंभिक प्रतिपादकों में विद्यापति ठाकुर और चंडीदास थे। रामानंद की शिक्षा से दो संप्रदायों का प्रादुर्भाव हुआ, सद्गुण जो पुनर्जन्म में विश्वास रखता है और निर्गुण जो भगवान के निराकार रूप को पूजता है। सगुण संप्रदाय के सगुण संप्रदाय के सबसे प्रसिद्ध व्याख्या व्याख्याताओं में तुलसीदास और नाभादास जैसे राम भक्त और निम्बार्क, वल्लभाचार्य, चैतन्य, सूरदास और मीराबाई जैसे कृष्ण भक्त हैं। ठीक है, सगुण संप्रदाय के सबसे प्रसिद्ध व्याख्याताओं में तुलसीदास और नाभादास जैसे राम भक्त और निम्बार्क, वल्लभाचार्य, चैतन्य, सूरदास, मीराबाई जैसे कृष्ण भक्त हैं। निर्गुण संप्रदाय के सबसे प्रसिद्ध प्रतिनिधि थे कबीर, जिन्हें भावी उत्तर भारतीय पंथों का आध्यात्मिक गुरु माना गया है। शंकराचार्य के अद्वैत दर्शन के विरोध में दक्षिण में वैष्णव संतों द्वारा चार मतों की स्थापना की गई थी। दक्षिण में वैष्णव संतों द्वारा स्थापित चार मत। श्री संप्रदाय रामानुजाचार्य, इनका मत था विशिष्टाद्वैता द्वैतवाद। ब्रह्म संप्रदाय माधवाचार्य, इनका मत था द्वैतवाद। रुद्र संप्रदाय विष्णु स्वामी, इनका मत था शुद्ध द्वैतवाद। सनकादि संप्रदाय निम्बार्काचार्य, इनका मत था द्वैताद्वैतवाद। भक्ति आंदोलन के संत शंकराचार्य।
इनका जन्म 708 ईस्वी में केरल के कलाड़ी नामक गांव में हुआ। इनके पिता का नाम शिवगुरु एवं माता का नाम आर्याम्बा था। संन्यास की दीक्षा उन्होंने गोविंद योगी से ली। उन्होंने भारत के चार कोनों में पीठ का पीठ की स्थापना की। दक्षिण में श्रृंगेरी, चिकमंगलुरु कर्नाटक में शारदा पीठ, पूरब में पुरी ओडिशा में गोवर्धन पीठ, उत्तर में बद्रीनाथ चमोली उत्तराखंड में ज्योतिपीठ तथा पश्चिम में द्वारका जामनगर गुजरात में शारदा पीठ या कालिका पीठ। चारों पीठों में सबसे पहले श्रृंगेरी पीठ की स्थापना की गई। शंकराचार्य की मृत्यु मृत्यु 820 ईस्वी में हो गई। शंकराचार्य का बादरायण के ब्रह्मसूत्र के आधार पर अपने सिद्धांत का प्रतिपादन किया और अपने दर्शन जो जीव ब्रह्म की एकता के सिद्धांत पर आधारित है को अद्वैतवाद का नाम दिया। यद्यपि शंकराचार्य शैव धर्म के अनुयायी थे, तथापि उन्होंने पंचायतन पूजा का निरूपण किया, जिसमें शिव, विष्णु, शक्ति, सूर्य एवं गणेश की पूजा का विधान था। रामानुजाचार्य ग्यारहवीं शताब्दी, इन्होंने राम को अपना आराध्य माना। इनका जन्म 1017 ईस्वी में मद्रास के निकट पेरुम्बर नामक स्थान पर हुआ था। ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। रामानुज ने वेदांत में प्रशिक्षण अपने गुरु कांचीपुरम के यादव प्रकाश से प्राप्त किया। इनके अनुसार मोक्ष प्राप्ति का सर्वोत्तम साधन विष्णु के प्रति अनन्य भक्ति भाव रखना है। भगवान विष्णु की कृपा दृष्टि से भक्त उनके साथ एकाएक एकाकार होने का परमानंद प्राप्त कर सकता है। रामानुज ने विशिष्टाद्वैतवाद का सिद्धांत का प्रतिपादन किया, जिसके अनुसार आत्मा परमात्मा से जुड़ने के बाद भी अपनी अलग सत्ता बनाए रखती है। इनके सिद्धांत ने भक्ति की नई धारा को बहुत प्रेरित किया, जो परवर्ती काल में उत्तरी भारत में विकसित हुई। रामानुजाचार्य के अनुसार आत्मा व परमात्मा का संबंध चिंगारी व अग्नि के संबंध जैसा है। रामानुज ने अनुयायियों को वैष्णव कहा, रामानुज के अनुयायियों को वैष्णव कहा जाता है। रामानंद तेरह सौ अड़सठ से चौदह सौ अड़सठ ईस्वी रामानंद का जन्म प्रयाग में हुआ था। इनकी शिक्षा प्रयाग एवं वाराणसी में हुई। इन्होंने अपना संप्रदाय सभी जातियों के लिए खोल दिया। रामानुज की भांति इन्होंने भी भक्ति को मोक्ष का एकमात्र साधन स्वीकार किया। इन्होंने मर्यादा पुरुषोत्तम राम एवं सीता की आराधना को समाज के समक्ष रखा। रामानंद के बारह शिष्यों में दो स्त्रियां पद्मावती एवं सुरसरी थी। इनके प्रमुख शिष्य रैदास, चमार, कबीर, जुलाहा, धन्ना, जाट, सेना, नाई, पीपा, राजपूत, सधना, कसाई थे।
कबीर कबीर का जन्म 1440 ईस्वी में विवादास्पद में वाराणसी में एक विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से लोक श्रुतियों के अनुसार हुआ था। लोक लज्जा के भय से उसने नव नवजात शिशु को वाराणसी में लहरतारा के पास एक तालाब के समीप छोड़ दिया। जुलाहा नीरू तथा उसकी पत्नी नीमा इस नवजात शिशु को अपने घर ले आए। इस बालक का नाम कबीर रखा गया। कबीर की शादी लोई से हुई। कबीर की शादी जो है वह लोई से हुई। उनके दो बच्चे हुए और उनकी ज़िंदगी आम गृहस्थ जैसी ही थी। उन्होंने राम, रहीम, हजरत, अल्लाह आदि को एक ही ईश्वर के अनेक रूप माने। इन्होंने जाति प्रथा, धार्मिक कर्मकांड, बाह्य आडंबर, मूर्ति पूजा, जप तप, अवतारवाद आदि का घोर विरोध करते हुए एकेश्वरवाद में आस्था व्यक्त की एवं निराकार ब्रह्म की उपासना को महत्व दिया। निर्गुण भक्ति धारा निर्गुण भक्ति धारा से जुड़े कबीर ऐसे प्रथम भक्त थे जिन्होंने संत होने के बाद भी पूर्णतः गृहस्थ जीवन का निर्वाह किया। इनके अनुयायी कबीरपंथी कहलाए। कबीर के उपदेश शब्द सिखों के आदि ग्रंथ में संग्रहित है। कबीर की वाणी का संग्रह बीजक शिष्य धर्म धर्मदास द्वारा संकलित नाम से प्रसिद्ध है। बीजक में तीन भाग है, रैमनी, शब्द और साखी। उनकी भाषा को सधुक्कड़ी कहा गया है। इनमें ब्रजभाषा, अवधी एवं राजस्थानी भाषा के शब्द पाए जाते हैं। कबीरदास की मृत्यु 1510 ईस्वी में मगहर में हुई। कबीर सुल्तान सिकंदर लोदी के समकालीन थे। अब हम बात करेंगे गुरु नानक का। गुरु नानक का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में अविभाजित पंजाब के रावी नदी के तट पर स्थित तलवंडी नामक ग्राम में हुआ था, जो अब नानकाना साहिब के नाम से विख्यात है। उनकी माता का नाम तृप्ता देवी तथा पिता का नाम मेहता कालूराम था, जो पटवारी थे। बटाला के मूलराज खत्री की बेटी सुलक्षणी से उनका विवाह हुआ, जिससे उन्हें दो पुत्र और दो पुत्रियां हुई। उन्होंने देश का पांच बार चक्कर लगाया, जिसे उदासीन कहा जाता है, जिसे उदासीस कहा जाता है, ठीक है, जिसे उदासीस कहा जाता है। उन्होंने कीर्तन के माध्यम से उपदेश दिए। वे काव्य रचना करते थे और रबाब के संगीत के साथ गाया करते थे। सारंगी उनका स्वामी भक्ति ईश्या भाई मर्दाना बजा बजाया करता था। अपने जीवन के अंतिम क्षणों में उन्होंने रावी नदी के के किनारे रावी नदी के किनारे करतारपुर में अपना डेरा यानी मठ स्थापित किया। अपने जीवन काल में ही उन्होंने आध्यात्मिक आधार पर अपने पुत्रों की जगह अपने शिष्य भाई लहना यानी अंगद को अपना अधिकार उत्तराधिकारी नियुक्त किया। इनकी मृत्यु जो है पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में करतारपुर में हुई। नानक ने सिख धर्म की स्थापना की। नानक सूफी संत बाबा फरीद से प्रभावित थे। चैतन्य स्वामी, चैतन्य का नाम चौदह सौ छियासी ईस्वी में नवदीप यानी बंगाल के मायापुर गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम जगन्नाथ मिश्र एवं माता का नाम शची देवी था।
पाठशाला में चैतन्य को निमाई पंडित या गौराग कहा जाता था। चैतन्य का वास्तविक नाम विश्वम्भर था। इन्होंने गोसाई संघ की स्थापना की और साथ ही संकीर्तन तथा गायन की कीर्तन शैली को जन्म दिया। इनके दार्शनिक सिद्धांत को अचिंत भेदाभेदवाद के नाम से जाना जाता है। 1510 ईस्वी में केशव भारती नामक सन्यासी ने चैतन्य को संन्यास की दीक्षा दी। सन्यासी बनने के बाद बंगाल छोड़कर पुरी यानी उड़ीसा चले गए, जहां उन्होंने दो दशक तक भगवान जगन्नाथ की उपासना की। इसकी मृत्यु 1533 ईस्वी में हो गई। श्रीमद् वल्लभाचार्य। श्रीमद् वल्लभाचार्य का जन्म चौदह सौ उन्यासी ईस्वी में चंपारण यानी वाराणसी में हुआ था। इनके पिता का नाम लक्ष्मण भट्ट तथा माता का नाम यल मगरू था। इनका विवाह महालक्ष्मी के साथ हुआ। इनको इनके दो पुत्र थे, गोपीनाथ जिनका जन्म 1511 ईस्वी तथा विट्ठलनाथ जिनका जन्म 1516 ईस्वी में हुई थी। इन्होंने गंगा यमुना संगम के समीप अरैल नामक स्थान पर अपना अरैल नामक स्थान पर अपना निवास स्थान बनाया। वल्लभाचार्य ने भक्ति साधना पर विशेष जोर दिया। इन्होंने भक्ति को मोक्ष का साधन बताया। इनके भक्ति मार्ग को पुष्टि मार्ग कहते हैं। सूरदास वल्लभाचार्य के शिष्य थे। विट्ठलनाथ को अकबर अकबर ने गोकुल और जैतपुर की जागीर प्रदान की थी। गोस्वामी तुलसीदास, इनका जन्म उत्तर प्रदेश के बांदा जिले के राजापुर गांव में 1532 ईस्वी में हुआ था। इनके पिता का नाम आत्माराम दुबे एवं माता का नाम हुलसी था। इन्होंने रामचरितमानस की रचना की। इनकी मृत्यु 1623 ईस्वी में हुई थी। तुलसीदास मुगल शासक अकबर के अकबर एवं मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप के समकालीन थे। धन्ना धन्ना का जन्म 1415 ईस्वी में एक जाट परिवार में हुआ था। राजपुताना से बनारस आकर ये रामानंद के शिष्य बन गए। कहा जाता है कि इन्होंने भगवान की मूर्ति को हट्ठास भोजन कराया था। मीराबाई मीराबाई का जन्म चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में मेड़ता जिले के चौकारी गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम रतन सिंह राठौर। इनका विवाह 1516 ईस्वी में राणा सांगा के बड़े पुत्र और युवराज भोजराज से हुआ था। अपने पति के मृत्यु के उपरांत ये पूर्णतः धर्मपरायण जी, जीवन व्यतीत करने लगी। इन्होंने कृष्ण की उपासना प्रेमी एवं पति के रूप में की। इनके भक्ति गीत मुख्यतः ब्रजभाषा और आंशिक रूप से राजस्थानी में लिखे गए हैं तथा इनकी कुछ कविताएं राजस्थानी में भी हैं। इनकी मृत्यु 1516 ईस्वी में द्वारका में हो गई।
रैदास, रैदास ये जाति से चमार थे और बनारस के रहने वाले थे। ये रामानंद के बारह शिष्यों में एक थे। इनके पिता का नाम रघु तथा माता का नाम घुरबिनिया था। ये जूता बनाकर जीविकोपार्जन करते थे। इन्होंने रायदासी संप्रदाय की स्थापना की। दादू दयाल ये कबीर के अनुयायी थे। इनका जन्म पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी में अहमदाबाद में हुआ था। इनका संबंध धुनिया जाति से था। सांभर में आकर इन्होंने ब्रह्म संप्रदाय की स्थापना की। अकबर ने धार्मिक चर्चा के लिए इन्हें एक बार फतेहपुर सीकरी बुलाया था। इन्होंने निफक नामक आंदोलन की शुरुआत की। इनकी मृत्यु सोलह सौ तीन ईस्वी में हो गई। सुंदरदास यानी पंद्रह सौ छियानवे सोलह सौ नवासी ईस्वी दादू के शिष्य थे। शंकरदेव, शंकरदेव चौदह सौ उनचास से पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी, इन्होंने भक्ति आंदोलन पर प्रचार प्रसार असम में किया। ये चैतन्य के समकालीन थे। इनका संदेश विष्णु या उनके अवतार कृष्ण के प्रति पूर्ण निष्काम भक्ति पर केंद्रित था। ये अकेले कृष्ण मार्गी वैष्णव संत थे जो मूर्ति के रूप में कृष्ण की पूजा के विरोधी थे।
मुगल साम्राज्य। मुगल वंश का संस्थापक बाबर था। बाबर एवं उत्तरवर्ती मुगल शासक तुर्क एवं सुन्नी मुसलमान थे। बाबर ने मुगल वंश की स्थापना के साथ ही पद पातशाही की स्थापना की, जिसके तहत शासक को बादशाह कहा जाता था। बाबर 1526 से 1530 ईस्वी। बाबर का जन्म फरवरी चौदह सौ तिरासी में ईस्वी में हुआ था। इसके पिता उमर शेख मिर्ज़ा फरगान नामक छोटे राज्य के शासक थे। बाबर फरगना की गद्दी पर 8 जून चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में बैठा। बाबर ने 1507 ईस्वी में बादशाह की उपाधि धारण की, जिसे अब तक किसी तैमूर शासक ने धारण नहीं की थी। बाबर के चार पुत्र थे, हुमायूं, कामरान, अस्करी तथा हिंदाल। बाबर ने भारत पर पांच बार आक्रमण किया। बाबर का भारत के विरुद्ध किया गया प्रथम अभियान 1519 ईस्वी में यूसुफ जाई जाति के विरुद्ध था। इस अभियान में बाबर ने बाजौर और मेरा को अपने अधिकार में ले लिया। ठीक है, बाजौर और भेरा को अपने अधिकार में ले लिया। पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने पहली बार तुगलमा युद्ध नीति एवं तोपखाने का प्रयोग किया था। उस्ताद अली एवं मुस्तफ़ा बाबर के दो प्रसिद्ध निशानेबाज थे, जिसने पानीपत के प्रथम युद्ध में भाग लिया था। बाबर द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्ध। पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 इब्राहिम लोदी व बाबर के बीच में, इसमें बाबर विजयी होता है। खानवा का युद्ध 17 मार्च 1527 राणा सामा राणा सांगा एवं बाबर के बीच में होता है, बाबर इसमें विजयी होता है। चंदेरी का युद्ध 29 जून 1528 को मेदिनी राय एवं बाबर के बीच में होता है, बाबर इसमें विजयी होता है। घाघरा का युद्ध 6 मई पंद्रह सौ उनतीस अफगानों एवं बाबर के बीच होता है, बाबर इसमें विजयी होता है।
इब्राहिम लोदी मध्य का, मध्यकाल का प्रथम शासक था जो युद्ध स्थल में मारा गया। इसके साथ उसका मित्र ग्वालियर के राजा विक्रमजीत भी युद्ध स्थल में मारा गया। हुमायूं ने कोहिनूर हीरा ग्वालियर के दिवंगत राजा विक्रमजीत के परिवार से प्राप्त किया था। बाबर को अपनी उदारता के लिए कलंदर की उपाधि दी गई। बाबर ने मुसलमानों को तमगा तमगा नामक कर से मुक्त कर दिया था। खानवा युद्ध में बाबर ने राणा सांगा के खिलाफ जिहाद का नारा दिया और युद्ध में विजयी के बाद गाजी की उपाधि धारण की थी। तीस जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी को जहर दे देने के कारण राणा सांगा की मृत्यु हो गई। बाबर ने बंगाल के शासक नुसरत शाह के साथ 6 मई पंद्रह सौ उनतीस को एक दूसरे की संप्रभुता का सम्मान करने का वादा करते हुए एक संधि की, जिसके अनुसार नुसरत शाह ने अफगान विद्रोहियों को शरण न देने का वचन दिया। करीब 48 वर्ष की आयु में 26 दिसंबर 1530 ईस्वी को आगरा में बाबर की मृत्यु हो गई। प्रारंभ में बाबर के शव को आगरा के आराम बाग में दफनाया गया। बाद में काबुल में उसने उन, उसके द्वारा चुने गए स्थान पर दफनाया गया। बाबर की मातृभाषा तुर्की थी, लेकिन वह अरबी और फारसी का भी अच्छा ज्ञाता था। बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा यानी तुर्की में तुर्की बाबरनामा की रचना की है, जो कि तुर्की भाषा में है, जिसका अनुवाद बाद में फारसी भाषा में अब्दुल अब्दुल रहीम खान खाना ने किया। अपनी आत्मकथा में बाबर ने औपचारिक औपचारिक बागों की योजनाओं और उनके बनाने में अपनी रुचि का वर्णन किया है। अक्सर ये बाग दीवार से घिरे होते थे तथा कृत्रिम नहरों द्वारा चार भागों में विभाजित आयताकार अहाते में स्थित थे। चार समान हिस्सों में बटे होने के कारण ये चार बाग कहलाते थे। चार बाग बनाने की परंपरा की शुरुआत अकबर के समय से ही हुई थी। बाबर को मुंबईयान नामक पदशैली का भी जन्मदाता माना जाता है। बाबर को जो है मुबैयान नामक पदशैली का भी जन्मदाता माना जाता है। बाबर प्रसिद्ध नक्श नक्शबंदी सूफी ख्वाजा उबैदुल्ला अहरार का अनुयायी था। बाबर का उत्तराधिकारी हुमायूं था। हुमायूं 1530 से 1556 ईस्वी। नसरुद्दीन हुमायूं नसरुद्दीन हुमायूं जो है उनतीस दिसंबर 1530 ईस्वी को आगरा में तेईस वर्ष की अवस्था में सिंहासन पर बैठता है। गद्दी पर बैठने से पहले हुमायूं बदखशां का बदख्शां का सूबेदार था। ठीक है, गद्दी पर बैठने से पहले हुमायूं जो था बदख्शां का सूबेदार था। अपने पिता के निर्देश के अनुसार हुमायूं ने अपने राज्य का बंटवारा अपने भाइयों में कर दिया। इसने कामराज को काबुल और कंधार, मिर्जा अस्करी को संभल, मिर्जा मिर्जा हिंदल को अलवर और मेवाड़ की जागीरदारी दी। अपने चचेरे भाई सुलेमान मिर्जा को हुमायूं ने बदख्शां प्रदेश दिया। 1533 ईस्वी में हुमायूं ने दीनपनाह नामक एक नए नगर की स्थापना की थी। चौसा के युद्ध 15 जून पंद्रह सौ उनतीस उनतालीस ईस्वी में शेर खां एवं हुमायूं के बीच हुआ। इस युद्ध में शेर खां विजयी रहा। इसी युद्ध के बाद शेर खां ने शेर शाह की पदवी ग्रहण कर ली।
बिलग्राम या कन्नौज युद्ध जो है 17 मई 1540 ईस्वी में शेर खां एवं हुमायूं के बीच हुआ। इस युद्ध में भी हुमायूं पराजित हुआ। शेर खां ने आसानी से आगरा एवं दिल्ली पर कब्जा कर लिया। बिलग्राम युद्ध के बाद हुमायूं सिंध चला गया, जहां उसने पंद्रह वर्षों तक घुमक्कड़ों जैसे निर्वासित जीवन व्यतीत किया। निर्वासन के समय हुमायूं ने हिंदाल के आध्यात्मिक गुरु फारसवासी शिया मीर बाबा दोस्त उर्फ मीर अली अकबर जामी की पुत्री हमीदा बानो बेगम से उनतीस अगस्त 1541 को निकाह कर लिया। कालांतर में हमीदा से ही अकबर जैसे महान सम्राट का जन्म हुआ। 1555 ईस्वी में हुमायूं ने पंजाब के सूरी शासक सिकंदर को पराजित कर पुनः दिल्ली की गद्दी पर बैठा। हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्ध का क्रम ये है: देवरा के युद्ध 1531, चौसा के युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस, बिलग्राम का युद्ध 1540 एवं सरहिंद का युद्ध 1555। एक जनवरी पंद्रह सौ छप्पन को को दीनपनाह भवन में स्थित पुस्तकालय यानी शेर मंडल की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुमायूं की मृत्यु हो गई। हुमायूं के बारे में इतिहासकार लेनपुल ने लिखा है कि हुमायूं निरंतर हुमायूं जो है गिरते पड़ते इस जीवन की मुक्ति इस जीवन से मुक्त हो गया, ठीक उसी तरह जिस तरह तमाम जिंदगी वह गिरते पड़ते चलता रहता था। हुमायूं नामा की रचना गुलबदन बेगम ने की थी। हुमायूं ज्योतिष में विश्वास करता था, इसलिए इसने सप्ताह के सात दिन सात रंग के कपड़े पहनने के नियम बनाए थे। शेरशाह 1540-1545 ईस्वी सूर साम्राज्य का संस्थापक अफगान वंशीय शेरशाह सूरी था। डॉक्टर के आर कानूनगो के अनुसार हरियाणा प्रांत के नारनौल यानी महेंद्रगढ़ स्थान पर इब्राहिम के पुत्र हसन के घर वर्ष चौदह सौ छियासी में शेरशाह का जन्म हुआ था। पर, परमात्मा शरण का विचार है कि शेरशाह का जन्म वर्ष चौदह सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ था। इनके बचपन का नाम फरीद खां था। यह सूर वंश के यह सूर वंश से संबंधित था। इनके पिता हसन खां जौनपुर राज्य के अंतर्गत सासाराम के जमींदार थे। फरीद ने एक शेर के तलवार के एक ही बार से फरीद खां ने एक शेर को तलवार के एक ही बार से मार दिया था। उसकी इस बहादुरी से प्रसन्न होकर बिहार के अफगान शासक सुल्तान मोहम्मद बहार खां लोहानी ने उसे शेर खां की उपाधि प्रदान की। शेर शाह जो है बिलग्राम युद्ध यानी 1540 ईस्वी के बाद दिल्ली की गद्दी पर बैठा। शेर शाह की मृत्यु कालिंजर के किले को जीतने के क्रम में 22 मई 1545 ईस्वी की हो गई। मृत्यु के समय वह उस उक्का नाम नाम का अग्निशास्त्र चला रहा था। कालिंजर का शासक कीरत सिंह था। हिंद तथा ईरानी वास्तुकला के समन्वय का प्रथम उदाहरण है शेर शाह का मकबरा, जिसे सासाराम में झील के बीच ऊंचे टीले पर निर्मित किया गया है। रोहतासगढ़ किला, किला ए कोहना दिल्ली नामक मस्जिद का निर्माण शेर शाह के द्वारा किया गया था। शेर शाह ने रोहतासगढ़ के दुर्ग एवं कन्नौज के स्थान पर शेरसुर नामक नगर बसाया। शेर शाह का उत्तराधिकारी उसका पुत्र इस्लाम शाह था।
शेर शेरशाह ने भूमि की माप के लिए बत्तीस अंक वाला सिकंदरी गज एवं सन की डंडी का प्रयोग किया। शेरशाह के समय पैदावार का लगभग एक बटे तीन भाग कर सरकार लगान के रूप में वसूल करती थी। शेरशाह ने सोने के सिक्के अशरफ, चांदी का रुपया जो कि 178 ग्रेन के बराबर होता था तथा तांबे का दाम जो कि 380 ग्रेन के बराबर था नामक सिक्के चलाए। यानी शेरशाह ने जो है शेरशाह के सिक्के, अशरफ, चांदी का रुपया और तांबे का दाम नामक सिक्के चलाया था। चांदी का रुपया सर्वप्रथम शेरशाह ने जारी किया। चांदी के रुपये तांबे के दाम का विनिमय अनुपात एक अनुपात चौंसठ का था। शेरशाह के समय तांबे के अन्य सिक्के थे अधोला, पावला, दमड़ी एवं जीतल। कबूलियत एवं पट्टा प्रथा की शुरुआत शेरशाह ने ही की थी। शेरशाह ने 1541 ईस्वी में पाटलिपुत्र को पटना के नाम से पुनः स्थापित किया। इसने ग्रैंड ट्रंक रोड की मरम्मत करवाई। डाक प्रथा का प्रचलन शेरशाह के द्वारा ही किया गया। मलिक मोहम्मद जायसी शेरशाह के समकालीन थे। अकबर 1556 से 1605 ईस्वी। सम्राट अकबर का जन्म 15 अक्टूबर 1542 ईस्वी को हमीदा बानू बेगम के गर्भ में गर्भ से अमरकोट के राणा बीर साल के महल में हुआ था। अकबर के बचपन का नाम जलाल था। उसका राज्याभिषेक 14 फरवरी 1556 ईस्वी को पंजाब के कालानौर नामक स्थान पर हुआ था। अकबर के समकालीन शासक कौन थे? रानी एलिजाबेथ जो कि पंद्रह सौ अंठावन से सोलह सौ तीन ईस्वी इंग्लैंड की महारानी थी। शाह अब्बास पंद्रह सौ अठासी से सोलह सौ उनतीस ईस्वी ईरान। जार इवान जार इवान फोर बेसिलिए बेसिलिएविच जो कि पंद्रह सौ तीस से पंद्रह सौ अड़तालीस ईस्वी का शासक था रूस का। ठीक है, जार इवान फोर जो है बेसिलिएविच इवान ई टेरिबल नाम से कुख्यात था। अकबर का शिक्षक अब्दुल लतीफ़ ईरानी विद्वान था। वह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर बादशाही गाजी की उपाधि से राज सिंहासन पर बैठा था। बैरम खां जो कि शिया मतावलंबी था, पंद्रह सौ छप्पन से पंद्रह सौ पचास ईस्वी तक अकबर का संरक्षक रहा। वह वदखशां का निवासी था। उसे प्यार से खानी बाबा कहा जाता था। पानीपत की दूसरी लड़ाई पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को अकबर और हेमू के बीच हुई थी। इस युद्ध में अकबर की विजयी हुई थी। इकतीस जनवरी पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी को मक्का की तीर्थ यात्रा के दौरान पाटन नामक स्थान पर मुबारक खां नामक युवक ने बैरम खां की हत्या कर दी। मई पंद्रह सौ बासठ में अकबर ने हरमल हर हरम दल से अपने को पूर्णतः मुक्त कर दिया कर लिया। हल्दी घाटी का युद्ध जो है 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप एवं अकबर के बीच हुआ। इस युद्ध में अकबर विजयी हुआ। इस युद्ध में मुगल सेना का नेतृत्व मान सिंह एवं आसफ खां ने किया था। अकबर का सेनापति मान सिंह था।
हल्दी घाटी युद्ध के समय कुंभलगढ़ राणा प्रताप का राणा प्रताप का राजधानी थी। राणा की ओर से इस युद्ध में हाकिम खां सूर के नेतृत्व में एक अफगान फौजी टुकड़ी एवं भीलों की एक छोटी सी सेना ने भाग लिया था। महाराणा प्रताप की मृत्यु 19 जनवरी पंद्रह ईस्वी में एक सख्त धनुष की प्रत्यंचा चढ़ाते समय अंदरूनी चोट लगने के कारण हो गई। हल्दी घाटी के युद्ध के बाद राणा प्रताप ने डूंगरपुर के निकट चावड़ में नई राजधानी बनाई। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक एवं हाथी का नाम राम प्रसाद था। दीन ए इलाही धर्म का प्रधान पुरोहित अकबर था। दीन ए इलाही धर्म स्वीकार करने वाला प्रथम एवं अंतिम हिंदू शासक राजा बीरबल था। महेश दास नामक ब्राह्मण को राजा बीरबल की पदवी दी गई थी, जो हमेशा अकबर के साथ रहता था। अकबर ने जैन धर्म के जैनाचार्य हरिविजय सूरी को जगत गुरु की उपाधि दी थी। अकबर ने शाही दरबार में एक अनुष्ठान के रूप में सूर्योपासना शुरू करवाई। राजस्व प्राप्ति की जब्ती प्रणाली अकबर के शासनकाल में प्रचलित थी। अकबर के दीवान राजा टोडरमल, जो कि खत्री जाति से थे, ने 1580 ईस्वी में दस साल बंदोबस्त व्यवस्था लागू किया। ठीक है, दस साल बंदोबस्त व्यवस्था किसने लागू लागू किया? अकबर के दीवान राजा टोडरमल ने। गुजरात विजय के दौरान अकबर सर्वप्रथम पुर्तगालियों से मिला और यहीं उसने सर्वप्रथम समुद्र को देखा। गुजरात अभियान को इतिहासकार स्मिथ ने संसार के इतिहास का सर्वाधिक द्रुतगामी आक्रमण कहा है। अकबर के दरबार के प्रसिद्ध चित्रकार अब्दुल समद था। अकबर के दरबार का प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन था। ठीक है, अकबर के दरबार के प्रसिद्ध चित्रकार अब्दुल अब्दुल समद था और प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन था। अकबर द्वारा जीते गए प्रदेश, सबसे पहले उन्होंने मालवा को जीता। बाज बहादुर शासक पंद्रह सौ इकसठ, मुगल सेनापति था आदम खां और पीर मोहम्मद। फिर चुनार को जीता, अफगानों अफगानों का शासन था वहाँ पे पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में। अब, अब्दुल्ला खां के अब्दुल्ला खां उसका सेनापति था मुगल का। फिर यहाँ पे देख सकते हैं आमेर को जीता, मेड़ता को जीता, गोंडवाना को जीता, मेवाड़ को जीता, रणथंभौर को जीता। ठीक है, आप ये सब देख सकते हैं। कालिंजर को जीता, कालिंजर को जो है रामचंद्र से जीता था पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में। तो अकबर का जो सेनापति था वह था मजनू खां काकशाह। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मारवाड़ को फिर जीता, जैसलमेर को जीता, बीकानेर, गुजरात, बिहार व बंगाल, काबुल, कश्मीर, उड़ीसा, सिंध, बलूचा बलूचिस्तान और कंधार। कंधार को जीता था अकबर ने मुजफ्फर हुसैन से पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी में। इस समय इसका सेनापति मुगल का था यथा शाह बेग। ठीक है, चलिए दक्षिण अभियान को अब हम देख लेते हैं अकबर के द्वारा। तो खानदेश का अभियान जो है उस, उस शासक था खानदेश का शासक था अली खान, जो कि पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार कर ली थी। दौलताबाद वहाँ का शासक था चांद बीबी, ठीक है, जो कि पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। और अगर मुगल सेनापति था मुराद, अब्दुल रहीम खान खाना, फिर अबुल फजल और अकबर। फिर अहमदनगर बहादुर शाह चांद बीबी के शासन में था, जो कि सोलह सौ ईस्वी में वहाँ पे शासन किया गया, ठीक है, वहाँ पे मतलब उसको कब्जा किया गया। फिर देखिएगा आसिरगढ़, आसिरगढ़ जो है वह वहाँ का शासक था मीरन बहादुर। कौन था? मीरन बहादुर, जो कि सोलह सौ एक ईस्वी में। फिर देखिएगा यहाँ का जो मुगल सेनापति था अकबर था, यह अकबर का अंतिम अभियान था, ये भी आप याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अकबर के कुछ महत्वपूर्ण कार्य जैसे कि दास प्रथा का अंत पंद्रह सौ बासठ ईस्वी, अकबर को हरम दल से मुक्ति पंद्रह सौ बासठ ईस्वी, तीर्थ यात्रा कर समाप्त पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी, जजिया कर समाप्त पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी, फतेहपुर सीकरी की स्थापना एवं राजधानी का आगरा से फतेहपुर सीकरी स्थानांतरण पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी, इबादत खाने की स्थापना पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी, इबादत खाने में सभी धर्मों के लोगों के प्रवेश की अनुमति अनुमति पंद्रह सौ अठहत्तर ईस्वी, मजहर की घोषणा पंद्रह सौ उन्यासी ईस्वी, दीन इलाही की स्थापना पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी, फिर इलाही संवत की शुरुआत पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी, राजधानी लाहौर स्थानांतरित किया पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में। दसवंत एवं बसावन अकबर के दरबार के चित्रकार थे। अकबर के शासनकाल के प्रमुख गायक तानसेन, बाज बहादुर, बाबा रामदास बाबा रामदास एवं बैजू बावरा थे। संगीत सम्राट तानसेन का जन्म पंद्रह सौ छः ईस्वी में ग्वालियर में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनका असली नाम रामतनु पांडेय था। वह ध्रुपद गायन शैली का महान संगीतकार था। इनकी प्रमुख कृतियाँ थीं मियाँ की टोरी, मियाँ का मल्हार, मियाँ का सारग, दरबारी कान्हरा आदि। कठाभरण वाणी विलास की उपाधि अकबर ने तानसेन को दी थी। तानसेन अकबर के दरबार में आने से पूर्व रीवा के राजा रामचंद्र के राजाश्रय में था। अकबर के काल में स्वामी हरिदास भी एक महान संगीतज्ञ थे। वे ये जो हैं वृंदावन में रहकर भगवान की उपासना करते थे। एक मत के अनुसार हरिदास तानसेन के गुरु थे, जबकि कुछ विद्वान हरिदास एवं तानसेन दोनों को मान सिंह तोमर का शिष्य बतलाते हैं। यह भी प्रचलित है कि हरिदास का गाना सुनने के लिए अकबर को इनकी कुटिया पर जाना पड़ा, क्योंकि उन्होंने अकबर के दरबार में जाने से मना कर दिया था। इनका कहना था कि वे केवल अपने भगवान के लिए ही गाते हैं, दरबार से उनका कोई सरोकार नहीं। दास्तान ए अमीर हमज़ा, दास्तान ए अमीर हमज़ा यानी हमज़ा नामा प्रसिद्ध अरबी महाकाव्य के नाम से प्रसिद्ध है। यह मुगल चित्रशाला की सबसे पहली अत्यंत महत्वपूर्ण कृति है। इसमें हजरत मोहम्मद साहब के चाचा अमीर हमज़ा की वीरतापूर्ण कारनामों का चित्रण संग्रह है। ठीक है, कारनामों का चित्रित संग्रह है। इस पांडुलिपि का चित्रण मीर सैयद अली, जो कि पर्यवेक्षक था, और अब्दुल समद के नेतृत्व में ग्वालियर, गुजरात, लाहौर, कश्मीर तथा मालवा आदि से बुलाए गए लगभग 100 चित्रकारों के एक समूह ने किया। हमजानामा को चित्रित करने का कार्य हुमायूं के काल में प्रारंभ हुआ और अकबर के काल में पूर्ण हुआ। इस कार्य को पूरा करने में पंद्रह वर्ष लगे। इसे अंतिम रूप से चित्रित करने का कार्य अब्दुल समद ने किया। इसके चित्र को चित्रपट कहा गया। अकबर की शासन प्रणाली की प्रमुख विशेषता मनसबदारी प्रथा थी। ठीक है, अकबर के समकालीन प्रसिद्ध सूफी संत थे शेख सलीम चिश्ती थे। अकबर की मृत्यु 16 अक्टूबर 1605 ईस्वी को हुई। इसे आगरा के निकट सिकंदरा में दफनाया गया। स्थापत्य कला के क्षेत्र में अकबर की महत्वपूर्ण कृतियां हैं। दिल्ली में हुमायूं का मकबरा, आगरा का लाल किला, फतेहपुर सीकरी में शाही महल, दीवान खास, पंचमहल, बुलंद दरवाजा, जोधाबाई का महल, इबादत खाना, इलाहाबाद का किला और लाहौर का किला। अकबर के दरबार को सुशोभित करने वाले नौ रत्न थे अबुल फजल, फैजी, तानसेन, बीरबल, टोडरमल, राजा मान सिंह, अब्दुल रहीम खाने खाना, फिर फकीर फकीर अजीउद्दीन, मुल्ला दो प्याजा। ठीक है, अब्दुल फजल का बड़ा भाई फैजी अकबर के दरबार में राजकवि के पद पर आसीन था। अब्दुल फजल ने अकबरनामा ग्रंथ की रचना की। वह दीन ए इलाही धर्म का मुख्य पुरोहित था। अकबर ने भगवान दास यानी आमेर के राजा भारमल के पुत्र को अमीर उल उमरा की उपाधि दी थी। सूफीजाइयों के विरुद्ध विद्रोह को दबाने के दौरान बीरबल की हत्या हो गई थी। 1602 ईस्वी में सलीम यानी जहांगीर के निर्देश पर दक्षिण से आगरा की ओर आ रहे अबुल फजल को रास्ते में वीर सिंह बुंदेला नामक सरदार ने हत्या कर दी। मुगल सम्राट अकबर ने अनुवाद विभाग की स्थापना की। न, नकीब खां, अब्दुल कादिर बदायूनी तथा शेख सुल्तान ने रामायण एवं महाभारत का फारसी अनुवाद किया व महाभारत का नाम रज़मनामा यानी युद्धों की पुस्तक रखा। पंचतंत्र का फारसी अनुवाद अब अबुल फजल ने अनवर ए सादात अनवर ए सादात नाम से तथा मौलाना हुसैन फैज ने यार ए दानिश के नाम से किया। हाजी इब्राहिम सर सरहदी ने अथर्ववेद का, मुल्ला शाह अहमद ने राजतरंगिणी का, अब्दुल रहीम खान खाना ने तुजुक ए बाबरी का तथा फैजी ने लीलावती का फारसी में अनुवाद किया। फैजी ने नल दमयंती यानी सूरदास द्वारा रचित कथा का फारसी में अनुवाद कर उसका नाम सहेली रखा। भागवत पुराण का अनुवाद फारसी में टोडरमल ने किया। अब्दुल कादिर बदायूनी बदायूनी ने सिंहासन बतीसी का अनुवाद फारसी में किया। ज्योतिष के प्रसिद्ध ग्रंथ तजक एवं तुजुक का फारसी में अनुवाद जहान ए जफर नाम से मोहम्मद खां गुजराती ने किया।
निजामुद्दीन पानीपत के निजामुद्दीन पानीपत ने रामायण के परिशिष्ट के रूप में योग वशिष्ठ यानी वेदांतिक दर्शन पर एक ग्रंथ का फारसी में अनुवाद किया। अकबर के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है। अकबर ने बीरबल को कवि प्रिय एवं नरहरि को महापात्र की उपाधि प्रदान की थी। बुलंद दरवाजा का निर्माण अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में करवाया था। चार बाग बनाने की परंपरा अकबर के समय में शुरू हुई थी। अकबर ने श्री कलम की उपाधि अब्दुल समद को एवं जड़ी कमल की उपाधि मुहम्मद हुसैन कश्मीरी को दिया था। मुगलों की राजकीय भाषा फारसी थी। अकबर नकारा यानी नगाड़ा नामक वाद्य यंत्र बजाता था। मुगल मुद्रा व्यवस्था की सुव्यवस्थित रूप से प्रदान करने का श्रेय अकबर को प्राप्त है। उसके एक सिक्के पर कलमे की जगह अल्लाह उ अकबर, जलाले जलालुद्दीन तथा दूसरी ओर टकसाल का नाम अंकित था। उसके चांदी के एक अन्य सिक्के के एक भाग पर धनुर्धारी राम और राम के पीछे सीता की प्रतिमाएं अंकित है और ऊपर राम सिंह शब्द अंकित है। अकबर ने असीरगढ़ के विजय की स्मृति में अपने सिक्कों पर बाज की आकृति अंकित करवाई। जहांगीर जो कि सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी अकबर का उत्तराधिकारी सलीम हुआ, जो 24 अक्टूबर 1605 ईस्वी को नसीरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर व शाही गाजी की उपाधि धारण की और गद्दी पर बैठा। जहांगीर का जन्म 30 अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर में हुआ था। अकबर ने अपने पुत्र का नाम सलीम सूफी संत शेख सलीम चिश्ती के नाम पर रखा। जहांगीर को न्याय की जंजीर के लिए याद किया जाता है। यह जंजीर सोने की बनी थी जो आगरा के किले के शाह बुर्ज एवं यमुना तट पर स्थित पत्थर के खंभे में लगवाई गई हुई थी। जहांगीर द्वारा शुरू की गई तुजुक ए जहांगीरी नामक आत्मकथा को पूरा करने का श्रेय मोतबिंद खां को है। जहांगीर के सबसे बड़े पुत्र खुसरो ने 1606 ईस्वी में अपने पिता के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। खुसरो और जहांगीर की सेना के बीच युद्ध जालंधर के निकट भैरावल नामक मैदान में हुआ। खुसरो को पकड़कर कैद में डाल दिया गया। खुसरो की सहायता देने के कारण जहांगीर ने सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को फांसी दिलवा दी। खुसरो गुरु से गोइंदवाल में मिला था, ठीक है। खुसरो जो है गुरु से गोइंदवाल में मिला था। अहमदनगर के वजीर मलिक अंबर के विरुद्ध सफलता से खुश होकर जहांगीर ने खुर्रम को शाहजहां की उपाधि प्रदान की। सोलह सौ बाईस ईस्वी में कंधार मुगलों के हाथ से निकल गया। शाह अब्बास ने इस पर अधिकार कर लिया था।
नूरजहां, ईरान निवासी मिर्जा गयास बेग की पुत्री नूरजहां वास्तविक नाम मेहर मेहरुनिसा था। पंद्रह सौ चौरानवे में नूरजहां का विवाह अली कुली बेग से संपन्न हुआ था। जहांगीर ने एक शेर शेर मारने के कारण अली कुली बेग को शेर अफगान की उपाधि प्रदान की। 1607 ईस्वी में शेर अफगान की मृत्यु के बाद मेहरुनिसा अकबर की विधवा सलीमा सल, सलीम बेगम की सलीमा बेगम की सेवा में नियुक्त हुई। ठीक है, यानी सोलह सौ सात ईस्वी में जब शेर अफगान की मृत्यु हो गई थी तो उसके बाद मेहरुनिसा जो थी अकबर की विधवा यानी अकबर की विधवा सलीमा बेगम की सेवा में नियुक्त हुई थी। सर्वप्रथम जहांगीर ने नवरोज त्यौहार के अवसर पर मेहरुनिसा को देखा और उसके सौंदर्य पर मुग्ध होकर जहांगीर ने मई 1611 में उससे विवाह कर लिया। विवाह के पश्चात जहांगीर ने उसे नूर महल व नूर जहां की उपाधि प्रदान की। नूर जहां के सम्मान में जहांगीर ने चांदी के सिक्के जारी किए। जहांगीर ने गियास बेग की गियास बेग को शाही दीवान बनाया एवं इतमाद उद्दौला की उपाधि दी। जहांगीर के शासनकाल में ईरानियों को उच्च पद प्रदान प्राप्त हुए। लाडली बेगम शेर अफगान एवं मेहरुनिसा की पुत्री थी, जिसकी शादी जहांगीर के पुत्र शहरयार के साथ हुई थी। नूर नूरजहां की माँ असमत बेगम ने गुलाब के इत्र निकालने की विधि खोजी थी। महाबत खान ने झेलम नदी के तट पर 1626 ईस्वी में जहांगीर, नूरजहां एवं उसके भाई आसफ खां को बंदी बना लिया था। जहांगीर के पांच पुत्र थे खुसरो, परवेज, खुर्रम, शहरयान एवं जहांदार। 28 अक्टूबर 1627 को भीमबार नामक स्थान पर जहांगीर की मृत्यु हो गई। उसे शहादरा यानी लाहौर में रावी नदी के किनारे दफनाया गया। मुगल चित्रकला अपने चरमोत्कर्ष पर जहांगीर के शासनकाल में पहुंची। जहांगीर के दरबार के प्रमुख चित्रकार थे आगा आगा रजा, अब्दुल हसन, मोहम्मद नासिर, मोहम्मद मुराद, उस्ताद मंसूर, बिशन दास, मनोहर एवं गोवर्धन, फारूक बेग दौलत। जहांगीर ने आगा खां के नेतृत्व में आगा आगरा में एक चित्रणशाला की स्थापना की। मुगल शासकों में सर्वप्रथम जहांगीर ने ही राजा की आकृति युक्त सिक्के जारी किया। इसके समय निसार यानी चांदी का सिक्का था जो रुपये के चौथाई के बराबर होता था। उस्ताद मंसूर एवं अबुल हसन को जहांगीर ने क्रमशः नादिर उल उस एवं नादिर उज्मा की उपाधि प्रदान की। इसने संस्कृत के कवि जगन्नाथ को पंडित राज की उपाधि दी। जहांगीर ने अपनी आत्मकथा में लिखा कि कोई भी चित्र चाहे वह किसी मृतक व्यक्ति या जीवित व्यक्ति द्वारा बनाया गया हो, मैं देखते ही तुरंत बता सकता हूँ कि यह किस प्रकार की कृति है। यदि किसी चेहरे पर आंख किसी एक चित्रकार ने, भौं किसी और ने बनाई हो तो भी यह जान लेता हूँ कि आँख किसने और भौं किसने बनाई है। जहांगीर के समय को चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है।
इतमाद उद्दौला का मकबरा 1626 ईस्वी में नूरजहां बेगम ने बनवाया। मुगलकालीन वास्तुकला के अंतर्गत निर्मित यह प्रथम ऐसी इमारत है जो पूर्ण पूर्ण रूप से बेदाग सफ़ेद संगमरमर से निर्मित है। सर्वप्रथम इसी इमारत में पित्रा दुरा नामक जड़ाऊ काम किया गया था। अशोक के कौशाम्बी स्तंभ यानी वर्तमान में प्रयाग पर समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति तथा जहांगीर का लेख उत्कीर्ण है। जहांगीर के मकबरा का निर्माण नूरजहां ने करवाया था। जहांगीर के शासनकाल में कैप्टन हॉकिंस, जो कि प्रथम अंग्रेज था, sir Thomas Roe, William Finch एवं एडवर्ड टेरी जैसे यूरोपीय यात्री आए थे। भारत में तंबाकू की खेती सर्वप्रथम जहांगीर के शासनकाल में प्रारंभ हुई थी। पुर्तगालियों द्वारा सर्वप्रथम 1605 ईस्वी में दक्षिण में तंबाकू की खेती प्रारंभ किया गया। पुर्तगाली इसे ब्राजील से लाए थे। शाहजहां सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ सत्तावन ईस्वी। जहांगीर के बाद सिंहासन पर शाहजहां बैठा। जोधपुर के शासक मोटा राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई के गर्भ से 5 जनवरी पंद्रह सौ बानवे ईस्वी को खुर्रम यानी शाहजहां का जन्म लाहौर में हुआ था। 1612 ईस्वी में खुर्रम का विवाह आसफ खां की पुत्री अर्जुमंद बानो बेगम से हुआ, जिसे शाहजहां ने मलिका ए जमानी की उपाधि प्रदान की और 7 जून 1631 ईस्वी में प्रसव पीड़ा के कारण उसकी मृत्यु हो गई। 4 फरवरी 1628 को शाहजहां आगरा में अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मुहम्मद साहिब किरण ए सानी की उपाधि प्राप्त की प्राप्त कर सिंहासन पर बैठा। अब्दुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मुहम्मद साहिब किरण ए सानी की उपाधि प्राप्त कर सिंहासन पर बैठा शाहजहां। शाहजहां ने आसफ खां को वजीर पद एवं महावत खां को खान खाना की उपाधि प्रदान की। इसने नूरजहां को दो लाख रुपए प्रतिवर्ष की पेंशन देकर लाहौर जाने दिया, जहां 1645 ईस्वी में इसकी मृत्यु हो गई। अपनी बेगम मुमताज महल की याद में शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण आगरा में उसकी कब्र के ऊपर करवाया। उस्ताद ईशा के ने उस्ताद ईशा ने ताजमहल की रूपरेखा तैयार की थी। ताजमहल का निर्माण करने वाला मुख्य स्थापत्य कलाकार उस्ताद अहमद लाहौरी था। मयूर सिंहासन का निर्माण शाहजहां ने करवाया था। इसका मुख्य कलाकार बेबादल खां था। बादशाह ने सिंहासन के पीछे पितरादुरा के जड़ाऊ काम की एक श्रृंखला बनवाई बनवाई गई थी, जिसे पौराणिक यूनानी देवता आर्फियस को वीणा बजाते हुए चित्रित किया गया है। शाहजहां के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्णयुग कहा जाता है। शाहजहां द्वारा बनवाई गई प्रमुख इमारतें हैं दिल्ली का लाल किला, दीवाने आम, दीवाने खास, दिल्ली का जामा मस्जिद, आगरा का मोती मस्जिद, ताजमहल एवं लाहौर का किला स्थित शीश महल आदि। हुमायूं के मकबरा को ताजमहल का पूर्ववर्ती माना जाता है। शाहजहां ने सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया।
शाहजहां ने 1638 ईस्वी में अपनी राजधानी को आगरा से दिल्ली लाने के लिए यमुना नदी के दाहिने तट पर शाहजहांबाद की नींव डाली। आगरे की आगरे के जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहां की पुत्री जहां आरा ने करवाई थी। शाहजहां के दरबार के प्रमुख चित्रकार मोहम्मद फ़कीर व मीर हासिम थे। प्रमुख संस्कृति कवि बंशीधर मिश्र एवं हरि हरिनारायण मिश्र थे। शाहजहां ने संगीतज्ञ लाल खां को गुण समंदर की उपाधि एवं संगीतज्ञ जगन्नाथ को हिंदी का कवि भी कवि भी कहा था, जो महाकवि राय की उपाधि से सम्मानित किया गया। शाहजहां ने संगीतज्ञ लाल खां को गुण समदर की उपाधि एवं संगीतज्ञ जगन्नाथ को हिंदी का कवि भी था को महाकवि राय की उपाधि से सम्मानित किया था। शाहजहां के पुत्रों में दारा शिकोह सर्वाधिक विद्वान था। इसने भगवत गीता, योग वशिष्ठ, उपनिषद एवं रामायण का अनुवाद फारसी में करवाया। इसने सर ए अकबर यानी महान रहस्य नाम से उपनिषदों का अनुवाद करवाया था। दारा शिकोह कादिरी सिलसिले के मुल्ला शाह बदखशी का शिष्य था। शाहजहां ने दिल्ली में एक कॉलेज का निर्माण एवं दारुल वका नामक कॉलेज की मरम्मत करवाई। सितंबर सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में शाहजहां के गंभीर रूप से बीमार पड़ने और मृत्यु का अफवाह फैलने के कारण उसके पुत्रों के बीच उत्तराधिकारी का युद्ध प्रारंभ हो गया। उस उस समय शुजा बंगाल, मुराद गुजरात एवं औरंगजेब दक्कन में था। पंद्रह अप्रैल सोलह सौ अंठावन ईस्वी में दारा एवं औरंगजेब के बीच धर्मट का युद्ध हुआ। पंद्रह अप्रैल सोलह सौ अंठावन ईस्वी में दारा शिकोह एवं औरंगजेब के बीच धर्मट का युद्ध हुआ। इस युद्ध में दारा की पराजय हुई। सामूगढ़ का युद्ध उनतीस मई सोलह सौ अंठावन ईस्वी को दारा एवं औरंगजेब के बीच हुआ। इस युद्ध में भी दारा की हार हुई। उत्तराधिकारी का अंतिम युद्ध देवराई की घाटी में मार्च सोलह सौ उनसठ ईस्वी को हुआ। इस युद्ध में दारा को दारा के पराजित होने पर उसे इस्लाम धर्म की अवहेलना करने के अपराध में 30 अगस्त सोलह सौ उनसठ ईस्वी को हत्या कर दी गई। दारा शिकोह ने अपना निर्वासित जीवन अलवर यानी राजस्थान के कंकड़वाली कंकड़वाड़ी किला में बिताया। इस किला का निर्माण जय सिंह द्वितीय ने किया था। देखिए, जो देवराई का युद्ध हुआ था सोलह सौ मार्च सोलह सौ उनसठ ईस्वी में, इस युद्ध में दारा के पराजित होने पर उसे इस्लाम धर्म की अवहेलना करने के अपराध में 30 अगस्त सोलह सौ उनसठ ईस्वी को हत्या नहीं, उसका आँख निकाल लिया जाता है, ठीक है, क्योंकि आँख निकाल लेने के बाद जो है वह आ, कोई फिर वो शासक बनने योग्य नहीं होता है, ठीक है, तो इसलिए उसका आँख निकाल लिया गया था। तो दारा शिकोह को ने जो फिर है अपना जो बचा हुआ जीवन था वो अपना निर्वासी जीवन अलवर यानी राजस्थान के कंगड़ी कंकड़बाड़ी किला में बिताया था। इस किला का निर्माण जय सिंह द्वितीय ने किया था। शाह बुलंद इकबाल के रूप में दारा शिकोह को जाना जाता है।
आठ जून सोलह सौ अंठावन ईस्वी को औरंगजेब ने शाहजहां को बंदी बना लिया। आगरा के किले में अपने कैदी जीवन के आठ आठवें वर्ष अर्थात 22 जनवरी सोलह सौ छियासठ को चौहत्तर वर्ष की अवस्था में शाहजहां की मृत्यु हो गई। औरंगजेब सोलह सौ अंठावन से सत्रह सौ सात ईस्वी। औरंगजेब का जन्म 24 अक्टूबर सोलह सौ अठारह ईस्वी को दोहाद यानी गुजरात नामक स्थान पर हुआ था। औरंगजेब के बचपन का नाम अधिकांश समय नूरजहां के पास बीता था। औरंगजेब के बचपन का जो है अधिकांश समय नूरजहां के पास बीता था। 18 मई सोलह सौ सैंतीस ईस्वी को फारस के राजघराने की दिलरास बानो बेगम के साथ औरंगजेब का निकाह हुआ। आगरा पर कब्जा कर जल जल्दबाजी में औरंगजेब ने अपना राज्याभिषेक अब्दुल मुजफ्फर रहीम उद्दीन मुहम्मद औरंगजेब बहादुर आलमगीर बादशाह गाजी की उपाधि से 31 जुलाई सोलह सौ अंठावन ईस्वी को करवाया। देवराई के युद्ध में सफल होने के बाद 15 मई सोलह सौ उनसठ ईस्वी को औरंगजेब ने दिल्ली में प्रवेश किया और शाहजहां के शानदार महल में 5 जून सोलह सौ उनसठ को दूसरी बार राज्याभिषेक करवाया। यानी औरंगजेब जो है दो बार अपना राज्याभिषेक करवाता है। औरंगजेब के गुरु थे मीर मोहम्मद हकीम। औरंगजेब सुन्नी धर्म को मानता था, उसे जिंदा पीर कहा जाता था। जय सिंह एवं शिवाजी के बीच पुरंदर की संधि 22 जून सोलह सौ पैंसठ ईस्वी को संपन्न हुआ। मई सोलह सौ छियासठ ईस्वी को आगरा के किले के दीवान ए आम में औरंगजेब के समक्ष शिवाजी उपस्थित हुए। यहाँ शिवाजी को कैद कर जयपुर भवन में रखा गया। इस्लाम नहीं स्वीकार करने के कारण सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगजेब ने सोलह सौ पचहत्तर ईस्वी में दिल्ली में करवा दी थी। औरंगजेब ने सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में जजिया कर को पुनः लागू किया था। अब थोड़ा सा हम जजिया कर के बारे में जान लेते हैं। यह गैर मुस्लिम मुस्लिमों से लिया जाने वाला कर था, किंतु ब्राह्मण, संत, वृद्ध, निर्धन, पागल, अल्पवयस्क व स्त्रियों से यह नहीं लिया जाता था। भारत में सर्वप्रथम मीर कासिम ने सोलह सौ बारह ईस्वी में सिंध विजय के बाद जजिया कर की वसूली प्रारंभ की थी। फिरोज तुगलक ने ब्राह्मणों से भी जजिया वसूली वसूल किया था। मुगल काल में बाबर एवं हुमायूं के काल में जजिया प्रचलित थी, किंतु अकबर ने सोलह सौ पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में इसे बंद कर दिया था। औरंगजेब ने सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में सर्वप्रथम मारवाड़ में जजिया की वसूली का आदेश दिया था। तत्पश्चात राज्य के अन्य भागों में वसूल किया जाने लगा था। जजिया की अंतिम रूप से समाप्ति मोहम्मद शाह के समय सत्रह सौ बीस ईस्वी में हुई थी। औरंगजेब ने बीबी का मकबरा का निर्माण सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में औरंगाबाद यानी महाराष्ट्र में करवाया। औरंगजेब के समय हुए जाट विद्रोह का नेतृत्व गोकुला एवं राजा राम ने किया था। सोलह सौ सत्तर ईस्वी में तिलपत की लड़ाई में जाट परास्त हुए। गोकुल को मौत के घाट उतार दिया गया। इसके बावजूद जाटों ने सोलह सौ पिचासी ईस्वी में राजा राम के नेतृत्व में पुनः विद्रोह किया।
इन जाटों ने सिकंदरा में स्थित अकबर के मकबरे को भी लूटा। भरतपुर राजवंश की नींव औरंगजेब के शासनकाल में भी जाट नेता एवं राजा राम के भतीजा चूड़ामन ने डाली थी। सोलह सौ छियासी ईस्वी में बीजापुर एवं सोलह सौ सतासी ईस्वी में गोलकुंडा को औरंगजेब ने मुगल साम्राज्य में मिला लिया। मदन्ना एवं अकन्ना नामक ब्राह्मणों का संबंध गोलकुंडा के शासक अब अबुल हसन से था। औरंगजेब के समय में हिंदू मनसबदारों की संख्या लगभग तीन सौ सैंतीस थी, जो अन्य मुगल सम्राटों की तुलना में अधिक थी। औरंगजेब सर्वाधिक हिंदू अधिकारियों की नियुक्ति करने वाला मुगल सम्राट था। औरंगजेब का औरंगजेब का पुत्र अकबर ने दुर्गादास के बहकावे में आकर अपने पिता के खिलाफ विद्रोह किया। औरंगजेब ने कुरान को अपने शासन का आधार माना। इसने सिक्कों पर कुलमा खुदवाया, नवरोज का त्यौहार मनवाया मनाना। देखिए, औरंगजेब ने कुरान को अपने शासन का आधार मना, बनाया तथा इसने सिक्के पर कलमा खुदवाना, नवरोज का त्यौहार मनाना, भांग की खेती करना, गाना बजाना, झरोखा दर्शन, तुलादान प्रथा, यानी इस प्रथा में सम्राट को उनके जन्मदिन पर सोने चांदी तथा अन्य वस्तुओं से तौलने की प्रथा थी। फिर हिंदू राजाओं के माथे पर अपने हाथ से तिलक लगाना, जिसे अकबर ने प्रारंभ किया था, सती प्रथा आदि पर प्रतिबंध लगा दिया। वेश्याओं को शादी करने अथवा देश छोड़ने छोड़ देने के आदेश दिए और दरबार में होली, दिवाली आदि त्यौहार मनाने बंद कर दिए। औरंगजेब ने दरबार में संगीत संगीत पर पाबंदी लगा दी तथा सरकारी संगीतज्ञों को अवकाश दे दिया गया। भारतीय शास्त्रीय संगीत पर फारसी में सबसे अधिक पुस्तकें औरंगजेब के ही शासनकाल में लिखी गई। औरंगजेब स्वयं वीणा बजाने में दक्ष था। औरंगजेब ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हिंदू मंदिरों को तोड़ने का आदेश दे दिया। इसके शासनकाल में तोड़े गए प्रमुख मंदिरों में पाटन का सोमनाथ का मंदिर, बनारस का विश्वनाथ मंदिर एवं वीर सिंह देव द्वारा जहांगीर काल में मथुरा में निर्मित केशव देव राय मंदिर थे। औरंगजेब की मृत्यु 20 फरवरी 1707 ईस्वी को हुई। इसे खुलदाबाद, जो अब रोजा कहलाता है, में दफनाया गया। औरंगजेब के समय सूबों की संख्या 20 थी। औरंगजेब औरंगजेब जो था वो दारुल हर्ब यानी काफिरों का देश को दारुल इस्लाम यानी इस्लाम का देश में परिवर्तित करने को अपना महत्वपूर्ण लक्ष्य मानता था। औरंगजेब के शासनकाल में मुगल सेना ने सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे। फ्रांसीसी यात्री फ्रांकोइस बर्नियर औरंगजेब के चिकित्सक थे। मुगल शासन व्यवस्था, मंत्रिपरिषद को विजारत कहा जाता था। बजी बाबर के शासनकाल में वजीर का पद वजीर पद जो है काफ़ी महत्वपूर्ण था। सम्राट के बाद शासन के कार्यों को संचालन करने वाला सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी वकील था, जिसके कर्तव्यों को अकबर ने दीवान, मीर बख्शी, सदर उस सदर व मीर समय मीर समन में विभाजित कर दिया था। औरंगजेब के समय असद खान ने सर्वाधिक इकतीस वर्षों तक दीवान के पद पर कार्य किया था।
मीर बख्शी द्वारा सरखत नाम से पत्र पर हस्ताक्षर के बाद ही सेना को हर महीने वेतन मिल मिल पाता था। जब कभी सदर न्याय विभाग के प्रमुख का कार्य करता था तब उसे काजी कहा जाता था। लगानहीन भूमि यानी मदद ए मास का निरीक्षण सदर करता था। सम्राट के घरेलू विभागों का प्रधान मीर समा कहलाता था। सूचना व गुप्तचर विभाग का प्रधान दरोगा ए डाक चौकी कहलाता था। शरीयत के प्रतिकूल कार्य करने वालों को रोकना, आम जनता जनता की दुष्चरित्रता से बचाने का कार्य मुहम मुह मुहतसिब नामक अधिकारी करता था। प्रशासन की दृष्टि से मुगल साम्राज्य का बंटवारा सूबों में, सूबों का सरकार में, सरकार का परगना या महाल में, महाल का जिला या दस्तूर में और दस्तूर ग्राम में बटे थे। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम थी, जिसे मापदा या दीह कहते थे। मापदा के अंतर्गत छोटी छोटी बस्तियों को नागला कहा जाता था। मुगल काल के प्रमुख अधिकारी एवं उनके उसके कार्य, जैसे कि पद और एक तरफ कार्य दिया गया। सूबेदार प्रांतों में शांति स्थापित करना यानी प्रांत कार्यकारिणी का प्रधान होता था। दीवान प्रांतीय राजस्व का प्रधान यानी सीधे शाही दीवान के प्रति जवाबदेह होता था। मीर बख्शी प्रांतीय सैन्य प्रधान होता था। फौजदार जिले का प्रधान फौजी अधिकारी होता था। आमिल आमिल या अमल गुजार जिसे जिले का प्रमुख राजस्व अधिकारी बनाया गया था। कोतवाल नगर प्रधान होता था। सिकदा परगने का प्रमुख अधिकारी होता था। आमिल ग्राम के किसकों से प्रत्यक्ष संबंध बनाना एवं लगान निर्धारित करता था। आमिल। शाहजहां के शासनकाल में सरकार एवं परगना के मध्य चकला नाम की एक नई इकाई की स्थापना की गई थी। भूमि कर के विभाग के आधार पर मुगल साम्राज्य की समस्त भूमि तीन वर्गों में विभाजित थी। खालसा भूमि प्रत्यक्ष रूप से खालसा भूमि प्रत्यक्ष रूप से बादशाह के नियंत्रण में है, नियंत्रण में था। जागीर भूमि तनख्वाह के बदले दी जाने वाली भूमि होती थी। सयूरगल या मदद एमास अनुदान में दी गई लगानहीन भूमि जिसे मिल्क भी कहा जाता था। शेर शाह द्वारा भू राजस्व हेतु अपनाई जाने वाली पद्धति राई का प्रयोग अकबर ने भी किया था। अकबर के द्वारा करोड़ी नामक अधिकारी की नियुक्ति पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में की गई थी। इसे अपने क्षेत्र में एक करोड़ दाम वसूल करना होता था। पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी में अकबर ने दहशाला नाम की नवीन कर प्रणाली शुरू की थी। इस व्यवस्था को टोडरमल बंदोबस्त भी कहा जाता है। इस व्यवस्था के अंतर्गत भूमि को चार भागों में विभाजित किया गया था। जैसे कि आप चार भूमि देख सकते हैं, पोजल, परती, चाचर और बंजर। पोजल वह भूमि में होता था जिसमें नियमित रूप से खेती यानी वर्ष में दो बार फसल उगता था। परती वह होता था एक या दो वर्ष के अंतराल पर खेती होता था। चाचर तीन से चार वर्ष के अंतराल पर खेती होता था और बंजर खेती योग्य भूमि नहीं, इस पर लगान की लगान जो है नहीं वसूला जाता था।
पंद्रह सौ सत्तर इकहत्तर में टोडरमल ने खालसा भूमि पर भू राजस्व की नवीन प्रणाली जब्ती प्रारंभ की। इसमें कर निर्धारण की दो श्रेणी थी, एक को तख्सीस एवं दूसरे को तहसील कहते थे। औरंगजेब ने अपने शासनकाल में नस्क प्रणाली को अपनाया और भू राजस्व की राशि को उपज का आधा कर दिया। मुगल काल में कृषक कृषक जो है तीन वर्गों में विभाजित थे। पहला देख सकते हैं खुदकाश, ये किसान उसी गांव की भूमि पर खेती करते थे जहां वे जहां के वे निवासी होते थे, उसको हम खुदकाश कहते थे। पाही कास्त, ये दूसरे गांव जाकर कृषि कर कृषि कार्य करते थे। और मुजारियन या खुदकास्त कृषकों से भूमि किराए पर लेकर कृषि कार्य करते थे। मुगल काल में नील उत्पादन के प्रसिद्ध केंद्र आगरा, भरतपुर के बयाना तथा गुजरात के सरखेज थे। सबसे उत्तम प्रकार का नील बनाया बना बनाया क्षेत्र एवं सरखेज में पैदा होता था। अफीम मुख्यतः मालवा एवं बिहार में होता था। शोरा उत्पादन का प्रमुख केंद्र बिहार था। कपड़ा उद्योग के अंतर्गत ददनी प्रथा का प्रचलन था। इसका तात्पर्य कारीगरों को अग्रिम भुगतान से था। उत्तम श्रेणी की ऊनी वस्त्र और शाल कश्मीर तथा लाहौर में तैयार होता था। उत्तम श्रेणी का ऊनी वस्त्र और शाल कश्मीर तथा लाहौर में तैयार होता था। मुगल काल में रुपये की सर्वाधिक ढलाई औरंगजेब के समय में हुई। आना सिक्के का प्रचलन शाहजहां ने करवाया। जहांगीर ने अपने समय में सिक्कों पर अपनी आकृति बनवाई, साथ ही उस पर अपना एवं नूरजहां का नाम अंकित करवाया। मुगल मुगलकालीन लगान वसूल करने की व्यवस्थाएं। गल्ला बख्शी, इसमें फसल का कुछ भाग सरकार द्वारा ले लिया जाता था। नस्क, इसमें इसमें खड़ी फसल के आधार पर लगान का अनुमान लगाकर फसल कटने पर उसे ले लिया जाता था। यह व्यवस्था बंगाल में थी। जब्ती, इसमें बोई गई फसल के आधार पर लगान का निश्चय किया जाता था, जो नकद लिया जाता था। सबसे बड़ा सिक्का संस्वत सोना का था। स्वर्ण का सबसे प्रचलित सिक्का इलाही था। मुगल कालीन सिक्के मुहर, यह मुगल काल का सर्वाधिक प्रचलित सोने का सिक्का था, जिसको मुहर कहा जाता था। संसब अकबर द्वारा चलाया गया सबसे बड़ा सोने का सिक्का था। यह 101 तोले का था। इलाही, यह सोने का गोल आकार का सिक्का होता था। रहस, यह गोल एवं चौ, चौकोर दोनों तरह का सोने का सिक्का था। यह साढ़े पाँच तोले का था। आत्मा पच्चीस तोले के सोने का सिक्का था। बिनसात बीस तोले के सोने का सिक्का था। रुपया चांदी का सिक्का होता था। जलादी चांदी का सिक्का होता था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। दरब, चरण, चंदन, दह, कल व चू सूकी सभी चांदी के सिक्के थे। मुगलकालीन अर्थव्यवस्था का आधार चांदी का रुपया था। दैनिक लेन देन के लिए तांबे का दाम का प्रयोग होता था। एक रुपया में चालीस दाम होते थे। मुगल सेना चार भागों में विभक्त थी: पैदल सेना, घुड़सवार सेना, तोपखाना और हाथी सेना। मुगलकालीन मुगलकालीन सैन्य व्यवस्था पूर्णतः मनसबदारी प्रथा पर आधारित थी। इसे अकबर ने प्रारंभ किया था।
दस से पाँच सौ तक मनसब प्राप्त करने वाले मनसबदार, पाँच सौ से पच्चीस सौ तक मनसब प्राप्त करने वाले उमरा एवं पच्चीस सौ से ऊपर तक मनसब प्राप्त करने वाले अमीर ए आजम कहलाते थे। जात जात से व्यक्ति के वेतन एवं प्रतिष्ठा का ज्ञान होता था। सवार पद से घुड़सवार दासों की संख्या का ज्ञात होता था। अकबर के शासनकाल में उनतीस ऐसे मनसबदार थे जो पाँच हजार जात की पदवी के थे और औरंगजेब के शासनकाल तक ऐसे मनसबदारों की संख्या उन्यासी थी। जहांगीर ने सवार पद में दो अस्पा एवं सी अस्पा की व्यवस्था की सर्व की थी। सर्वप्रथम यह पद महाबत खां को दिया गया था। यानी जहांगीर ने सवार सवार पद में दो अस्पा एवं सी अस्पा की व्यवस्था की। सर्वप्रथम यह पद जो है महाबत खां को दिया गया था। मनसबदारों के अलावा खुद मुगल शाह मुगल शाहनशाह भी फुटकर घुड़सवार रखते थे, जिन्हें अहदी अहदी कहा जाता था। अहदियों को भद्र घुड़सवार कहा जाता कहा गया है और उसके वेतन दूसरे घुड़सवारों से काफ़ी ज़्यादा होते थे। ये बहुत ही विश्वस्त सैन्य दल के सदस्य होते थे। उनकी भर्ती एवं शाहजहाँ शाह शहंशाह किया करते थे। उसकी भर्ती जो है शहंशाह किया करते थे और उनकी हाजिरी लेने के लिए अलग अधिकारी होते थे। अहदी पाँच पाँच घोड़े भी रखते थे, लेकिन कुछ ऐसे अहदी भी थे जिसमें से दो एक ही घोड़े में हिस्सेदारी करते थे। अहदियों के कर्तव्य बहुमुखी होते थे। शाही कार्यालय के अधिकतर मुंशी, दरबार के चित्रकार और शाही कारखानों के फोरमैन इसी सैन्य दल से चुने जाते थे। मराठों का उत्कर्ष। मराठा साम्राज्य के संस्थापक शिवाजी थे। शिवाजी का जन्म 6 अप्रैल सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में के ईस्वी में शिवनेर दुर्ग यानी जुन्नार के समीप में हुआ था। शिवाजी के पिता का नाम शाहजी भोसले एवं माता का नाम जीजाबाई था। शाहजी भोसले की दूसरी पत्नी का नाम तुकाबाई मोहिते था। शिवाजी के गुरु कोंडदेव थे। आध्यात्मिक क्षेत्र में शिवाजी के आचरण एवं गुरु रामदास का काफ़ी महत्व था। शिवाजी का विवाह साईबाई साईबाई निम्बालकर के साईबाई निम्बालकर से 1640 ईस्वी में हुआ था। शाहजी ने शिवाजी को पूना की जागीरदार जो है जागीर प्रदान की जागीर प्रदान कर स्वयं बीजापुर रियासत में नौकरी कर ली थी। यानी शाहजी ने शिवाजी को पूना की जागीर प्रदान कर स्वयं बीजापुर रियासत में नौकरी कर ली थी। अपने सैन्य अभियान के अंतर्गत सोलह ईस्वी में शिवाजी ने सर्वप्रथम बीजापुर के तोरण नामक पहाड़ी किले पर अधिकार किया था। सोलह सौ छप्पन ईस्वी में शिवाजी ने रायगढ़ को अपनी राजधानी बनाया था। फिर शिवाजी को राजा की उपाधि औरंगजेब ने दी थी।
बीजापुर बीजापुर के सुल्तान ने अपने योग सेनापति अफजल खां को सितंबर सोलह सौ उनसठ ईस्वी में शिवाजी को पराजित करने के लिए भेजा था। शिवाजी ने 10 नवंबर सोलह सौ उनसठ को अफजल खां की हत्या कर दी थी। शिवाजी ने सूरत को सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में एवं सोलह सौ सत्तर ईस्वी में लूटा था। पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में महाराजा जय सिंह एवं शिवाजी के मध्य संपन्न हुआ था। सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में शिवाजी ने पन्हाला दुर्ग को बीजापुर से छीना था। पाँच जून सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी को शिवाजी ने रायगढ़ में वाराणसी काशी के प्रसिद्ध विद्वान श्री गंगा भट्ट द्वारा अपना राज्याभिषेक करवाया। मूल रूप से गंगा भट्ट महाराष्ट्र का एक सम्मानित ब्राह्मण था जो लंबे समय से वाराणसी में रह रहा था। शिवाजी को औरंगजेब ने मई सोलह सौ छियासठ ईस्वी में जयपुर भवन में कैद कर लिया, जहां से वे 16 अगस्त सोलह सौ छियासठ ईस्वी में भाग निकले। मात्र तिरपन वर्ष की आयु में तीन अप्रैल सोलह सौ अस्सी ईस्वी को शिवाजी सोलह सौ अस्सी ईस्वी को शिवाजी की मृत्यु हो गई। शिवाजी के मंत्रिमंडल को अष्टप्रधान कहा जाता था। अष्टप्रधान में पेशवा का पद सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं सम्मान का होता था। शिवाजी ने दरबार में मराठी को भाषा के रूप में प्रयोग किया। शिवाजी के सेना तीन महत्वपूर्ण भागों में विभक्त था: पागा सेना, सिलहदार और पैदल सेना। पागा सेना नियमित घुड़सवार सैनिक था, सिहलदार अस्थायी घुड़सवार सैनिक था और पैदल पैदल सेना था। शिवाजी को तोपें अंग्रेजों ने प्रदान की थी। मराठा राज के अंतर्गत दो प्रकार के क्षेत्र होते थे, पहला स्वराज और दूसरा मुगतई। स्वराज वह होता था जो जो क्षेत्र प्रत्यक्षतः मराठों के नियंत्रण में थे उसे स्वराज क्षेत्र कहा जाता था, और मुगतई यानी मुल्क एक कदीम, यह वह क्षेत्र था जिसमें वे चौथ एवं सरदेशमुखी वसूलते थे। चौथ एवं सरदेशमुखी स्वराज से ही से नहीं लिए जाते थे, बल्कि उन देखिए चौथ एवं सरदेशमुखी जो है स्वराज से नहीं लिए जाते थे बल्कि उन जगहों से लिए जाते थे जहां मुगल या दक्कनी राजाओं का शासन था। चौथ भू राजस्व का एक चौथाई था जो मराठों के उस क्षेत्र पर आक्रमण नहीं करने के लिए दिया जाता था। सरदेशमुखी दस प्रतिशत का अतिरिक्त अधिभार था जो उस क्षेत्र से लिया जाता था जो मुगलों के अधीन था, पर मराठा उस पर दावा करते थे। महाराष्ट्र के प्रमुख संत ज्ञानदेव या ज्ञानेश्वर बारह सौ पचहत्तर से बारह सौ छियानवे ईस्वी महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन के जनक, मराठी भाषा और साहित्य के संस्थापक, भागवत गीता पर भावार्थ दीपिका नामक बृहद टीका लिखी जिसे सामान्य रूप से ज्ञानेश्वरी के नाम से जाना जाता है। बरकरी संप्रदाय के प्रवर्तक। अब हम बात करेंगे नामदेव का, जो कि बारह सौ सत्तर से बारह सौ पचास ईस्वी। इनके आराध्य देव पंढरपुर के विठोबा या विट्ठल थे। बरकरी संप्रदाय के विकास में इनकी प्रमुख भूमिका थी। इन्होंने अनेक भक्तिपरक मराठी गीतों की रचना की जो अभंगों के रूप में प्रचलित है। मराठी के अलावा इन्होंने ब्रज भाषा और खड़ी बोली में गीतों की रचना की। नामदेव को सद्गुण एवं निर्गुण संतों के बीच की कड़ी माना जाता है।
इनमें कुछ पद गुरु ग्रंथ साहित्य में संकलित है। एकनाथ जो कि 1533 से 1599 ईस्वी, इन्होंने रा, रामायण पर भावार्थ रामायण नामक टीका लिखी है। तुकाराम पंद्रह से 1650 ईस्वी, इन्होंने भक्तिपरक कविताएं लिखी, इन्हें अभंग कहा जाता है। ये अभंग भक्तिपरक काव्य में काव्य के ज्योतिपुंज है। रामदास 1608 से 1681 ईस्वी, महाराष्ट्र के अंतिम महान संत कवि दसबोध उनकी रचनाओं और उपदेशों का संकलन है। इन्होंने महाराष्ट्र में भगवान राम की पूजा को लोकप्रिय बनाया। महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन मुख्यतः दो संप्रदाय में विभक्त था, बरकरी संप्रदाय और दूसरा धरकरी संप्रदाय। बरकरी संप्रदाय अर्थात विठोबा पथ, कृष्ण को मानने वालों का पथ, ज्ञानदेव, नामदेव, तुकाराम इसके प्रमुख संत थे। फिर धरकरी संप्रदाय अर्थात रामपंथ, इसका बस एक संत थे, वह थे रामदास। सरजामी प्रथा का संबंध मराठा भू राजस्व व्यवस्था से है। अब हम बात करेंगे अष्टप्रधान का, शिवाजी का अष्टप्रधान। तो सबसे पहले जो सबसे महत्वपूर्ण था वह पेशवा था, जो कि शिवाजी का प्रधानमंत्री था। तो राज्य का प्रशासन एवं अर्थव्यवस्था की देखरेख करता था पेशवा। फिर सरी एनौबत यानी यह सेनापति सैन्य का प्रधान होता था। अमात्य यानी राजस्व मंत्री होता था। आय व्यय का लेखा जोखा रखता था। वाक्यान्विष सूचना, गुप्तचर एवं संधि विग्रह के विभागों का अध्यक्ष होता था। चिटनिस राजकीय पत्रों को पढ़कर उसकी भाषा शैली को देखना। सुमंत विदेश मंत्री होता था। पंडित राव धार्मिक कार्यों के लिए तिथि का निर्धारण करता था और न्यायाधीश न्याय विभाग का प्रधान होता था। शिवाजी की कर व्यवस्था मलिक अंबर की कर व्यवस्था पर आधारित थी। शिवाजी ने रस्सी द्वारा माप की व्यवस्था के स्थान पर काठी एवं मानक छड़ी के प्रयोग का प्रयोग प्रयोग को आरंभ किया। शिवाजी ने सोलह में अन्नाजी दत्तो द्वारा व्यापक भूमि सर्वेक्षण करवाया। शिवाजी के समय कुल उपज का 33 प्रतिशत भाग राजस्व के रूप में वसूला जाता था, जो बढ़कर 40 प्रतिशत हो गया। शिवाजी ने मुगल व्यापारिक केंद्र सूरत को दो बार यानी सोलह एवं 1670 ईस्वी में लूटा था। अब बात करते हैं शिवाजी के उत्तराधिकारी का। तो शिवाजी का उत्तराधिकारी संभाजी थे। संभाजी ने उज्जैन के हिंदी एवं संस्कृति के प्रखांड पंडित कवि कलश को अपना सलाहकार नियुक्त किया। मार्च सोलह सौ नवासी ईस्वी को मुगल सेनापति मखर्रब खां, ठीक है, मखर्रब खां ने संगमेश्वर में छिपे हुए संभाजी एवं कवि कलश को गिरफ्तार कर लिया और उसकी हत्या कर दी। संभाजी के बाद सोलह सौ नवासी ईस्वी में राजा राम को नए छत्रपति के रूप में राज्याभिषेक किया गया। राजा राम ने अपनी दूसरी राजधानी सतारा को बनाया। शिवाजी के किले की सुरक्षा के लिए नियुक्त अधिकारी हवलदार,
किले के आंतरिक व्यवस्था की देखरेख करता था। सरे नौबत किले की सेना का नेतृत्व करता था और सबनिस किले की अर्थव्यवस्था, पत्र व्यवहार एवं भंडार की देखरेख करता था। राजा राम मुगलों से संघर्ष करता हुआ 2 मार्च 1700 ईस्वी को मारा गया। राजा राम की मृत्यु के बाद उसकी विधवा पत्नी ताराबाई अपने चार वर्षीय पुत्र शिवाजी द्वितीय का राज्याभिषेक करवाकर मराठा साम्राज्य की वास्तविक संरक्षिता संरक्षिका बन गई। 1707 ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु के बाद संभाजी के पुत्र शाहू, जो औरंगजेब के कब्जे में था, भोपाल के निकट के मुगल शिविर से वापस महाराष्ट्र आया। शाहू एवं ताराबाई के बीच 1707 ईस्वी में खेड़ा का युद्ध हुआ, जिसमें शाहू विजयी हुआ। शाहू ने 22 जनवरी 1708 ईस्वी को सतारा में अपना राज्याभिषेक करवाया। शाहू के नेतृत्व में नवीन मराठा साम्राज्य के प्रवर्तक पेशवा लोग थे, जो शाहू के पैतृक प्रधानमंत्री थे। पेशवा पद पहले पेशवा के साथ ही वंशानुगत हो गया था। पेशवा पुणे में रहता था। 1713 ईस्वी में शाहू ने बालाजी विश्वनाथ को पेशवा बनाया। इनकी मृत्यु 1720 ईस्वी में हुई। इसके बाद पेशवा बाजीराव प्रथम हुए। पेशवा बाजीराव प्रथम ने मुगल साम्राज्य की कमजोर कमजोर हो रही स्थिति पर का फायदा उठाने के लिए शाहू को उत्साहित करते हुए कहा कि आओ हम इस पुराने वृक्ष के खोखले तने पर प्रहार करें, शाखाएं तो स्वयं गिर जाएगी, हमारे प्रयत्नों से मराठा पताका कृष्णा नदी से अटक तक फहराने लगेगी। उत्तर में शाहू ने लिखा, निश्चित रूप से ही आप इसे हिमालय के पार गाड़ देंगे, निसंदेह आप योग पिता के योग्य पुत्र हैं। पाल खेड़ा का युद्ध 7 मार्च 1728 ईस्वी बाजीराव प्रथम एवं निजामुल मुल्क के बीच हुआ, जिसमें निजाम की हार हुई। निजाम के साथ मुंगी शिवा गांव की संधि हुई। दिल्ली पर आक्रमण करने वाला प्रथम पेशवा बाजीराव प्रथम था। इसने 29 मार्च सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी को दिल्ली पर धावा बोला। उस समय दिल्ली उस समय मुगल बादशाह मोहम्मद शाह दिल्ली छोड़ने के लिए तैयार हो गया था। बाजीराव प्रथम मस्तानी नामक महिला से संबंध होने के कारण चर्चित रहा। 1740 ईस्वी में बाजीराव प्रथम की मृत्यु हो गई। बाजीराव प्रथम की मृत्यु के बाद बालाजी बाजीराव 1740 ईस्वी में पेशवा बना। 1750 ईस्वी में संगोला संधि के बाद पेशवा के पेशवा के हाथ से सारे अधिकार सुरक्षित 1750 ईस्वी में संगोला संधि के बाद पेशवा के हाथ में सारे अधिकार सुरक्षित हो गए। बालाजी बाजीराव को नाना साहब के नाम से भी जाना जाता था। झलकी की संधि हैदराबाद के निजाम एवं बालाजी बाजीराव के मध्य हुई थी। बालाजी बाजीराव के समय से ही पानीपत का तृतीय युद्ध यानी 14 जनवरी 1761 ईस्वी में हुआ, जिसमें मराठों की हार हुई। इस हार को नहीं सह पाने के कारण बालाजी की बालाजी की मृत्यु 1761 में हो गई।
अब यहाँ पे देख लीजिएगा, अंग्रेज मराठा संघर्ष के अंतर्गत होने वाले प्रमुख संधि: सूरत की संधि 1775 ईस्वी, पुरंदर की संधि 1776 ईस्वी, बरगांव की संधि 1779 ईस्वी, सलवाई की संधि 1782 ईस्वी, बसीन की संधि 1802 ईस्वी, देवगांव की संधि 1803 ईस्वी, सूरजी अर्जुनगांव की संधि 1803 ईस्वी, राजपुर घाट की संधि 1804 ईस्वी, नागपुर की संधि 1816 ईस्वी, ग्वालियर की संधि 1817 ईस्वी, पूना की संधि 1817 ईस्वी और मंदसौर की संधि 1818 ईस्वी। माधव नारायण राव प्रथम 1761 ईस्वी में पेशवा बना। इसने मराठों की खोई हुई प्रतिष्ठा को पुनः प्राप्त करने का प्रयास किया। माधव राव ने ईस्ट इंडिया कंपनी की पेंशन पर रह रहे मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय को पुनः दिल्ली की गद्दी पर बैठाया। मुगल बादशाह अब मराठों का पेंशन भोगी बन गया। पेशवा नारायण राव सत्रह सौ बहत्तर तिहत्तर ईस्वी की हत्या उसके चाचा रघुनाथ राव के द्वारा कर दी गई। पेशवा माधव राव नारायण द्वितीय की अल्पायु के कारण मराठा राज्य की देखरेख बारह भाई सभा नाम की बारह सदस्यों की एक परिषद करती थी। इस परिषद के दो महत्वपूर्ण सदस्य थे महादजी सिंधिया एवं नाना फडणवीस। नाना फडणवीस का मूल नाम बालाजी जनार्दन भानु था। अंग्रेज जेम्स ग्रांट डफ ने इन्हें इन्हें मराठों का मैकियावेली कहा था। अंतिम पेशवा राघोबा का पुत्र बाजीराव द्वितीय था, जो अंग्रेजों की सहायता से पेंस, पेंस, पेशवा बना था। मराठों के पतन के बाद पतन में सर्वाधिक योगदान इसी का था। यह सहायक संधि स्वीकार करने वाला प्रथम मराठा सरदार था। कौन? बाजीराव द्वितीय। सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में पुरंदर की संधि हुई। इसके तहत कंपनी ने रघुनाथ राव के समर्थन को वापस ले लिया। फिर प्रथम अंगाला अंगा प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो है, प्रथम युद्ध सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में सलवाई संधि के साथ खत्म होती है। दूसरी द्वितीय मतलब द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध 1803 से 5 ईस्वी में हुआ। इसमें भोसले यानी नागपुर ने अंग्रेजों को चुनौती दी। इसके फलस्वरूप 7 सितंबर 1803 ईस्वी को देवगांव की संधि हुई। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध अठारह सौ सत्रह ईस्वी में हुआ। इस युद्ध के बाद मराठा शक्ति और पेशवा के वंशानुगत पद को समाप्त कर दिया गया। पेशवा बाजीराव द्वितीय ने कोरो गांव एवं अष्टी के युद्ध में हारने के बाद फरवरी 1818 ईस्वी में मेलकम के सम्मुख आत्मसमर्पण कर दिया। अंग्रेजों ने पेशवा के पद को समाप्त कर बाजीराव द्वितीय को पुणे से हटाकर कानपुर के निकट बिठूर में पेंशन पर जीने के लिए भेज दिया, जहां अठारह सौ तिरपन में इसकी मृत्यु हो गई। चलिए दोस्तों, इसी के साथ जो है हम लोग मध्यकालीन भारत को समाप्त कर लिए हैं। अब हमारा अगला वीडियो जो है वह होगा आधुनिक भारत का। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों से भी इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका फ़ायदा हो सके, और आप जो है बार बार इस वीडियो को रिवीजन कीजिए। चलिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। जय हिंद।